नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, 3rd grade शिक्षक भर्ती 2023 या Reet mains एग्जाम 2023 के लिए पूरे ही 150 प्रश्नों का जो वीडियो है आज आपके लिए लेकर आया हूं। देखिएगा, पूर्ण रूप से एग्जाम पैटर्न पर ये आपको 150 प्रश्न देखने को मिलने, मिलने वाले हैं और माइनस मार्किंग भी इसमें है साथियों, 1/3 नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी। अगर आप 100 अंकों तक पहुंचते हो 150 में से, माइनस मार्किंग के बावजूद की मैं बता रहा हूं, माइनस मार्किंग के बावजूद अगर 100 अंकों तक पहुंचते हो तो बिल्कुल आप मेरिट की दौड़ में हो साथियों। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देख लेंगे, प्रश्न संख्या 1। देखिएगा, प्रश्न नंबर 1 है, थार्नवेट के अनुसार राजस्थान का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है। C A W, D A W, D B W और ई ए डब्ल्यू। तो किसके अनुसार बताना है आपको? थार्नवेट के अनुसार बताना है। और मित्रों, थार्नवेट के अनुसार राजस्थान का जो सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है वो इनमें से कौन सा है? डी ए डब्ल्यू है। दूसरा विकल्प आपके पहले प्रश्न का सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 2 की ओर। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 2 में क्या है, इनमें से किस झील को सीसारमा व बूजरा नदियां जलापूर्ति करती है? राजसमंद झील, जयसमंद झील, पिचोला झील और आना सागर झील। तो जिस झील को सीसारमा, कौन कौन सी नदियां? सीसारमा और बूजरा जो नदियां हैं ये किस झील को जलापूर्ति करती है? जो आपके पिचोला झील है साथियों, पिचोला झील को ये जलापूर्ति करती है। विकल्प नंबर जो आपके 3 है दूसरे प्रश्न का सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
प्रश्न नंबर तीन है, लूणी में दाएं ओर से मिलने वाली एकमात्र सहायक नदी कौन सी है? सूकड़ी, जोजड़ी, लीलड़ी और मीटड़ी। तो तीसरे प्रश्न का आंसर बताइए, प्रश्न नंबर तीन में कौन सा विकल्प आपका आंसर होगा? देखिएगा तीसरे प्रश्न में जो आपका आंसर है उसको देख लेते हैं। तो लूणी में एकमात्र दाईं ओर से मिलने वाली जो सहायक नदी है वो कौन सी नदी है साथियों? जोजड़ी नदी है। दूसरा विकल्प बिल्कुल आपके तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। देखिएगा ये आज का सेकंड वीडियो है साथियों, मैराथन टेस्ट। मैंने सुबह जो राजस्थान अध्ययन कक्षा ग्यारहवीं की किताब है इसके अध्याय दो से पैंतीस प्रश्नों का टेस्ट डाल दिया था, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों।
आपके प्रश्न नंबर 4 है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर है बावन पॉइंट बारह प्रतिशत, पैंतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत, अड़तालीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत और बयालीस पॉइंट बत्तीस प्रतिशत। तो भाई जो जनगणना 2011 हुई थी इसके अनुसार कौन सी साक्षरता दर पूछी है? राजस्थान में ग्रामीण और महिला, ठीक है, ग्रामीण महिला जो गांव में रहने वाली महिलाएं हैं उनकी साक्षरता दर पूछी गई है। और मित्रों चौथे प्रश्न का आंसर कौन सा रहेगा? जो विकल्प नंबर 2 है, 45.8% राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर है। तो यहाँ पर दूसरा विकल्प आपके चौथे प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या 5 की ओर बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न क्या है देखते हैं। प्रश्न नंबर 5 को, राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? 9 अगस्त 2001, 2002, 2003 या 2004। तो चारों ही विकल्प में 9 अगस्त को दे रखा है।
लेकिन कौन से सन सन की यहाँ पर बात आ जाती है साथियों, तो भाई देखो राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड रूडा जिसको कहा जाता है, इसकी स्थापना हुई थी कब? 9 अगस्त 2002 को। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न पांच में सही है साथियों। प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ेंगे तो छठा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर छह आपके, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा नहीं है? प्रसाद मंडन, रूप मंडन, वास्तुकार मंडन और कला मंडन। तो इनमें से जो ग्रंथ मंडन द्वारा नहीं लिखा गया है उस ग्रंथ का चयन आपको प्रश्न नंबर छह में करना है। टारगेट रहेगा कि लगभग डेढ़ घंटे में ही पूरे 150 प्रश्नों को करवा दिया जाए आपके। तो साथियों छठे प्रश्न का आंसर कौन सा रहेगा? भाई प्रसाद मंडन, रूप मंडन और वास्तु सार मंडन, तीनों ही मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ है, लेकिन कला मंडन जो है ये मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ नहीं है साथियों। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर छह का सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं।
साथियों प्रश्न नंबर सात है आपके, फारसी इतिहासकार ने किसे हशमत वाला राजा कहा है? राव जोधा को, राव चंद्रसेन को, राव मालदेव को और राव बीका को। तो फारसी इतिहासकार के द्वारा हशमत वाला राजा इनमें से किसको कहा गया है साथियों? राव मालदेव को ही हशमत वाला राजा कहा गया है। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न संख्या सात का सही आंसर है मित्रों। देखिएगा एक चीज और है, ऐप डाउनलोड का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड करके अगर कोर्सेज को 99 वाला कोर्स राजस्थान अध्ययन वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोर्स है साथियों वो, और 149 वाला तो आपके सम्पूर्ण सेलेबस से है, तो इनको अभी भी आप ज्वाइन करते हो तो अब भी आपको लास्ट टाइम में बेस्ट तरीके से तैयारी करने के लिए एग्जाम आ चुका है लगभग आपके, तो उसमें जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा ना बहुत ही शानदार तरीके से आप अपनी प्रैक्टिस उससे कर सकते हो। लगभग दोनों टेस्टों में आप यूं मान के चलो लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास टेस्ट है, तो वो आपको उपलब्ध हो जाएंगे मित्रों। चलिए प्रश्न संख्या आठ की ओर बढ़ेंगे।
देखो आठवां प्रश्न है, बेराट या विराट नगर में प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया? Dayaram Sahni, doctor N R Banerjee, D R Bhandarkar और आर सी अग्रवाल। देखो जो प्रश्न बिल्कुल आपको समझ नहीं आते उनको आपको अटेंड नहीं करना है, बिल्कुल ईमानदारी से पूरे 150 प्रश्नों को करोगे तो ही सही से मूल्यांकन हो पाएगा साथियों। अगर आप खुद के साथ ईमानदारी नहीं बरतोगे तो फिर मजा नहीं आएगा उसमें। पूरे 150 प्रश्नों में से कोशिश करिएगा कि 120 से 125 प्रश्न ही अटेंड करें। आप लोग 140-45 तक पहुंच जाते हो। एग्जाम में ऐसा किया तो फिर इतनी नीचे आ जाओगे, सोच भी नहीं पाओगे कि यार ये क्या हुआ मेरे साथ, मेरे मुझे तो बहुत अच्छा पेपर लगा था, मेरे तो बहुत ही अच्छा पेपर बैठा था और मेरे तो 110 क्वेश्चन निकल रहे थे, लेकिन यहाँ पर आपने 30 क्वेश्चन को गलत कर दिया तो फिर 10 क्वेश्चन वहाँ वहीं से कम हो जाएंगे, तो 100 प्रश्नों पे आ जाओगे साथियों। इसलिए इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। आठवें प्रश्न का आंसर देखें तो भाई बेराट या विराटनगर में प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया था? दयाराम साहनी के नेतृत्व में किया गया था साथियों। आठवें में पहला विकल्प आपके सही है। नेक्स्ट नौवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर नौ है आपके,
जुते हुए खेत के प्रमाण इनमें से किस पुरा स्थल में मिलते हैं? आहड़, गणेश्वर, कालीबंगा और बेराट। तो जुते हुए खेत के प्रमाण भाई देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों? क्योंकि इस प्रश्न को पूछा जा सकता है। हालांकि आपको ये प्रश्न याद है कि भाई वो कालीबंगा है वो, लेकिन प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों। जुते हुए खेत के प्रमाण इनमें से कालीबंगा में मिले हैं। थर्ड विकल्प नौवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट दसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दसवां प्रश्न है आपके, सीता माता अभयारण्य प्रसिद्ध है काले हिरण के लिए, अजगरों के लिए, गोडावण के लिए और उड़न गिलहरी के लिए। तो भाई जो सीता माता अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में प्रतापगढ़ में स्थित है। और साथियों किसके लिए ये प्रसिद्ध है? उड़न गिलहरी के लिए ये प्रसिद्ध है मित्रों। विकल्प नंबर आपका जो चार है दसवें प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट ग्यारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा ग्यारहवें प्रश्न को, श्री कल्याण जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जयपुर, टोंक, मालपुरा और डिग्गी। तो ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर बताओ भाई। ग्यारहवें प्रश्न का आंसर देखें तो श्री कल्याण जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? प्रश्न थोड़ा बोनस के लायक हो जाता है। हालांकि देखिएगा श्री कल्याण जी का मंदिर तो डिग्गी में स्थित है। डिग्गी कहाँ स्थित है? मालपुरा तहसील में। और मालपुरा तहसील कहाँ आती है? टोंक जिले में। तो इस प्रश्न का आंसर तो वैसे तो मैं ग्यारहवें प्रश्न का आंसर चौथा विकल्प मानूंगा। हालांकि यूं पूछा गया किस जिले में, तो जिला डिग्गी नहीं है, जिला फिर टोंक है, तो प्रश्न थोड़ा बोनस के लायक हो जाता है। तो दूसरा भी विकल्प इसका सही है। हालांकि दूसरा विकल्प भाई एग्जैक्टली तो डिग्गी है और जिला कौन सा है? टोंक है, और जिला पूछा है तो टोंक जिला में भी सही है। फिर इसका जो आंसर है एक तरह से प्रश्न बोनस योग्य है साथियों। नेक्स्ट बारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे तो बारहवां प्रश्न है, महाराणा प्रताप की मृत्यु कहाँ हुई थी? आहड़ में, चावंड में, गोगुंदा में और कुंभलगढ़ में। बारहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर बारह में आंसर देखें तो महाराणा प्रताप की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ पर हुई थी? चावंड में हुई थी। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर बारह का सही उत्तर है। नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न देखते हैं। तो तेरहवां प्रश्न है आपके, विजय सिंह पथिक किस समाचार पत्र के संपादक थे? किनकी बात की जा रही है? विजय सिंह पथिक के। तलवार, हरिजन, राजस्थान केसरी और समाचार दर्पण। तो इनमें से ये जो चार समाचार पत्र यहाँ दे रखे हैं, विजय सिंह पथिक किसके संपादक थे साथियों? तेरहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं भाई। जो राजस्थान केसरी समाचार पत्र था इसके संपादक कौन थे? विजय सिंह पथिक थे। विकल्प नंबर तीन आपके तेरहवें प्रश्न का आंसर रहेगा। चौदहवां प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर चौदह है, सोरटा छंद और मांड राग जिस बोली की शिल्पगत विशेषताएं हैं वह है मारवाड़ी, मेवाती, बागड़ी और ढूंढाड़ी। तो भाई सोरटों की, छंद छंद की और मांड राग की बात की जा रही है। ये जिस बोली की शिल्पगत विशेषताएं हैं साथियों, ये किसकी विशेषताएं हैं? मारवाड़ी की। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर चौदह का सही आंसर है। नेक्स्ट पंद्रहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
देखिएगा प्रश्न नंबर पंद्रह को, शेखावटी जकात आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? पंडित नरोत्तम लाल जोशी, पंडित टोडरमल, पंडित रामकरण असोपा और पंडित अभिनहरी। तो पंद्रहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं मित्रों, क्या पूछा गया है? शेखावटी जकात आंदोलन का नेतृत्व पूछा गया है, किनके द्वारा किया गया था भाई? पंडित नरोत्तम लाल जोशी के द्वारा ही शेखावटी जकात आंदोलन का नेतृत्व किया गया था। प्रथम विकल्प पंद्रहवें प्रश्न का आंसर होगा। नेक्स्ट सोलहवां प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सोलह, राजस्थान में सामाजिक एवं राजनीतिक चेतना के लिए स्वामी दयानंद ने राजस्थान की पहली यात्रा कब की थी? अप्रैल अठारह सौ पैंसठ, मई अठारह सौ पैंसठ, जून अठारह सौ पैंसठ और जुलाई अठारह सौ पैंसठ। तो भाई राजस्थान में साथियों सामाजिक और राजनीतिक चेतना की बात की जा रही है, इसके लिए स्वामी दयानंद जी के द्वारा जो राजस्थान में पहली यात्रा की गई थी वो कब की गई थी? अठारह सौ पैंसठ में जून के महीने में मित्रों। विकल्प नंबर आपका जो तीन है सोलहवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ेंगे। तो सत्रहवां प्रश्न है, इनमें से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक नेतृत्व करता था? कन्हैयालाल, जयदयाल, नंद किशोर और कुशल सिंह। तो कहाँ की बात की जा रही है? कोटा की बात की जा रही है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कोटा, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था तो कोटा में नेतृत्व करता इनमें से कौन से थे, कौन से थे साथियों? सत्रहवें प्रश्न में जयदयाल, बिल्कुल दूसरा विकल्प जो है आपके प्रश्न संख्या सत्रह का सही आंसर है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कोटा का नेतृत्वकर्ता में किनका नाम आता है? जयदयाल का। बिल्कुल दूसरा ही विकल्प सही रहेगा सत्रहवें में। अठारहवां क्वेश्चन देख लेते हैं।
साथियों अठारहवां प्रश्न है, आदिवासियों द्वारा पहना जाने वाला सबसे प्राचीन वस्त्र कौन सा है? नांदना, कटकी, लुगड़ा और चूनड़। तो इनमें से जो वस्त्र सबसे प्राचीन है साथियों, जो आदिवासियों द्वारा पहना जाता है, उस वस्त्र का चयन आपको प्रश्न संख्या 18 में करना है। और 18वें प्रश्न का आंसर देखें तो भाई जो नांदना नामक वस्त्र है, कौन सा? नांदना, ये आदिवासियों द्वारा पहना जाने वाला राजस्थान का सबसे प्राचीन वस्त्र है। विकल्प नंबर जो एक है आपके प्रश्न संख्या 18 का सही आंसर होगा। नेक्स्ट उन्नीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
देखिएगा उन्नीसवें प्रश्न को, सटका पहना जाता है, कहाँ पहना जाता है सटका? गले में, कमर में, पैरों में और हाथ में। तो भाई जो सटका नामक आभूषण है ये कहाँ पर पहना जाता है साथियों? प्रश्न संख्या 19 का आंसर देखें तो सटका नामक आभूषण कमर में पहना जाता है। कहाँ पर? कमर में। जैसे कनकती है, सटका है, कंदोरा है, साथियों ये सभी आभूषण कमर में पहने जाते हैं। नेक्स्ट बीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 20 में क्या है? ठीक है, प्रश्न नंबर 20 को देख लेंगे साथियों। जगन्नाथ जी माधो दास जी का संबंध है लालदासी संप्रदाय से, दादू पंथ से, राम स्नेही संप्रदाय से और जसनाथी संप्रदाय से। तो बीसवें प्रश्न का उत्तर बताइए साथियों। प्रश्न 20 में कौन सा विकल्प सही है? किन किन की बात की जा रही है? जगन्नाथ जी की बात की जा रही है, माधोदास जी की बात की जा रही है
इनका जो संबंध जिस संप्रदाय से है वो कौन सा संप्रदाय है? दादू पंथ संप्रदाय है साथियों। और दादू पंथ संप्रदाय की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? दादू दयाल जी के द्वारा दादू पंथ संप्रदाय की स्थापना की गई थी। दूसरा विकल्प यहाँ पर भी आपके बीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट इक्कीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ट्वेंटी वन है आपके डूंगर डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? गोकुल भाई भट्ट, जमनालाल बजाज, भोगीलाल पांड्या और सागरमल गोपा। तो इनमें से डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना जिनके द्वारा की गई उनका नाम क्या है साथियों? भोगीलाल पांड्या, जिनको क्या कहा जाता है? आदिवासियों का मसीहा भी कहा जाता है। इनके द्वारा ही डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। तो थर्ड विकल्प आपके ट्वेंटी वन में सही है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू की ओर बढ़।
तो साथियों बाईसवां प्रश्न है, राजस्थान एकीकरण में भरतपुर धौलपुर रियासतों पर जनता की राय जानने हेतु एक कमेटी का गठन किया गया था। उस कमेटी में कौन सम्मिलित नहीं था? डॉक्टर शंकर राव देव, आर के सिद्धावा, प्रभु दयाल और एम एस जैन। देखो एक कमेटी का गठन किया गया था जो राजस्थान की जो रियासतें भरतपुर और धौलपुर थी, इनकी राय जानने के लिए कि भाई आपको राजस्थान में मिलना है या उत्तर प्रदेश में मिलना है, ठीक है, इसके लिए तो उस तीन सदस्यीय ये कमेटी थी और किसकी अध्यक्षता में? डॉक्टर शंकर राव देव के अध्यक्षता में इस कमेटी का गठन किया गया था। अगर बात करें तो इसमें कौन सम्मिलित नहीं था साथियों? डॉक्टर शंकर राव देव थे, आर के सिद्धावा थे और प्रभुदयाल थे, लेकिन इसमें एम एस जैन सम्मिलित नहीं थे। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है बाईसवें प्रश्न का आंसर होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री को देखेंगे।
तेईसवां प्रश्न है आपके, राजस्थान का मोलेला गांव किस हस्तकला के लिए प्रसिद्ध है? टेरिकोटा के लिए, मीनाकारी के लिए, ब्लू पोट्री के लिए और थेवा कला के लिए। तो ट्वेंटी थ्री का आंसर देखते हैं साथियों। तेईसवें प्रश्न का आंसर क्या रहेगा आपके? तो भाई थेवा कला के लिए तो प्रतापगढ़ प्रसिद्ध है। कौन सा गांव? मोलेला गांव राजसमंद में स्थित है साथियों, और मोलेला राजसमंद में क्या प्रसिद्ध है? तो भाई तेईसवें प्रश्न का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर एक, टेरिकोटा मोलेला गांव राजसमंद का प्रसिद्ध है। पहला विकल्प आपके तेईसवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट चौबीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ट्वेंटी फोर है आपके, मांड गायकी के लिए उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री से सम्मानित प्रसिद्ध महिला थी। गौरी देवी, गौरी बाई, अल्लाह जिल्ला बाई, आनंद कुंवरी। तो भाई पद्मश्री से सम्मानित इनको किया गया था मांड गायकी के लिए। और साथियों वो प्रसिद्ध महिला कौन थी? अल्लाह जिल्ला बाई थी। विकल्प नंबर आपके जो तीन है, ट्वेंटी फोर का सही आंसर है साथियों। ट्वेंटी फाइव की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए पच्चीसवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके पच्चीसवां प्रश्न है साथियों, ट्वेंटी फाइव है आपके, राजस्थान के इतिहास में भीत की भांच से क्या अभिप्राय है? मेवाड़ राज्य में सामंतों की श्रेणी, राज्य के अधिकारियों के मध्य पत्र व्यवहार, जयपुर राज्य का भूमि संबंधी रिकॉर्ड और बीकानेर राज्य में हासिल एकत्रित करने की पद्धति। तो भीत की भांच का
अभिप्राय पूछा गया है साथियों राजस्थान के इतिहास में। तो भाई 25 का आंसर देखें तो भीत की भाज का मतलब होता है बीकानेर राज्य में हासिल एकत्रित करने की एक पद्धति को ही भीत की भाज कहा जाता था साथियों। चौथा विकल्प 25 में सही रहेगा। नेक्स्ट 26 की ओर बढ़े।
देखिएगा 26 को मंदिर और स्थानों से संबंधित कौन सा असुमेलित है? सास बहू मंदिर टोंक, कपिल मुनि मंदिर कोलायत, गोविंद देव जी मंदिर जयपुर और एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर। तो एकलिंग जी का मंदिर राजस्थान में कहाँ है? उदयपुर में। गोविंद देव जी का मंदिर कहाँ है? जयपुर में। कपिल मुनि का मंदिर कहाँ है? कोलायत में। लेकिन सास बहू का मंदिर टोंक में नहीं बल्कि कहाँ पड़ता है? ये उदयपुर में पड़ता है साथियों। तो ये गलत दे रखा है, इसलिए 26 का कौन सा विकल्प आपका आंसर होगा? विकल्प नंबर एक आपके 26 का आंसर है। नेक्स्ट 27 की ओर बढ़ेंगे मित्रों।
देखिएगा 27 को सीसा जस्ता का मुख्यतः संबंध है बांसवाड़ा से, उदयपुर से, जालोर से और नागौर से। तो सीसा जस्ता का संबंध मुख्य रूप से जिस जिले से है उस जिले का चयन आपको 27 में करना है। साथियों 27 में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो भाई सीसा जस्ता का मुख्य रूप से संबंध कौन से जिले से है? उदयपुर जिले से है साथियों। दूसरा विकल्प आपके 27 का सही आंसर है। नेक्स्ट 28 की ओर बढ़ते हैं। 28 है आपके राजस्थानी भाषा में पाथल और पीतल की रचना किसने की थी? चंद्र बरदाई ने, सूर्यमल मिश्रण ने, सोमदेव ने और कन्हैया लाल सेठिया ने। तो भाई पाथल और पीतल की रचना पूछी गई है मित्रों। 28 का आंसर देखें तो चंद्र बरदाई भी नहीं, सूर्यमल मिश्रण भी नहीं, सोमदेव भी नहीं, बल्कि पातल और पीतल की रचना किनके द्वारा की गई थी? कन्हैया लाल सेठिया के द्वारा की गई थी। चौथा विकल्प आपके बिल्कुल सही आंसर होगा साथियों 28 में। 29 की ओर बढ़ते हैं। उनतीसवां प्रश्न कह रहा है राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ स्थित है? जयपुर में, उदयपुर में, बीकानेर में और झालावाड़ में। साथियों उनतीसवें प्रश्न का आंसर देखते हैं। 29 में कौन सा विकल्प सही रहेगा आपके? तो भाई उनतीसवें प्रश्न में अगर बात करें तो राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है साथियों। 29 में आपके थर्ड विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट तीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
देखिएगा प्रश्न नंबर तीस है, हाड़ौती सेवा संघ के संस्थापक कौन थे? नैनूराम शर्मा, अभिन्न हरि, ऋषि दान मेहता और विजय सिंह पथिक। तो इनमें से जो हाड़ौती सेवा संघ के संस्थापक थे उनका चयन आपको प्रश्न नंबर तीस में करना है। और साथियों तीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो तीसवें प्रश्न का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर एक, नैनूराम शर्मा ने हाड़ौती सेवा संघ की स्थापना की थी। बिल्कुल प्रथम विकल्प आपके तीसवें प्रश्न का आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
मध्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था में सैन्य विभाग का मुखिया होता था शिकदार, प्रधान, बख्शी और युवराज। तो भाई मध्यकालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था थी सैन्य विभाग का मुखिया पूछा गया है साथियों। इकतीसवें प्रश्न का आंसर बताइए, थर्टी वन में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो प्रश्न संख्या इकतीस का आंसर देख लेते हैं मित्रों।
मध्यकालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था थी इसमें सैन्य विभाग का जो मुखिया होता था इसको बख्शी कहा जाता था। क्या कहा जाता था इसको? बख्शी। और ये अपने अंदर और भी उपबख्शियों का नियुक्त, उपबख्शियों की नियुक्ति भी करता था। ये विकल्प तीन आपके थर्टी वन में सही है। थर्टी टू की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो बत्तीसवां प्रश्न है, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? अत्रि, कुंभा, मंडन और नरेश। साथियों कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ पर स्थित है? राजसमंद में स्थित है। लेकिन यहाँ पर यह पूछा गया है कि इसका शिल्पी कौन था। तो बत्तीसवें प्रश्न का आंसर देखें साथियों, बत्तीसवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? जो विकल्प नंबर तीन है मंडन, बिल्कुल ये आपका सही आंसर है। कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? मंडन था भाई। थर्ड विकल्प आपके थर्टी टू में सही रहेगा। नेक्स्ट थर्टी थ्री की ओर बढ़ेंगे। तैतीसवां प्रश्न है, तोप डालने का कारखाना राजस्थान के किस दुर्ग में था? तो विकल्प है जयगढ़ दुर्ग, नाहरगढ़ दुर्ग, लोहागढ़ दुर्ग और जूनागढ़ दुर्ग। तो तोप डालने का कारखाना राजस्थान के जिस दुर्ग में था साथियों, वो दुर्ग इनमें से कौन सा दुर्ग है? जयगढ़ दुर्ग है। यहीं पर एशिया की सबसे बड़ी तोप भी रखी हुई है, कौन सी? जयबाण तोप। ठीक है, जयसिंह के द्वारा निर्मित है साथियों ये। विकल्प एक आपके थर्टी थ्री का सही आंसर है। नेक्स्ट थर्टी फोर की ओर बढ़ेंगे। चौंतीसवां प्रश्न कह रहा है आपके राजस्थान में इनमें से कौन सा त्योहार श्रावण के महीने में नहीं आता है? नागपंचमी, तीज, रक्षाबंधन और जन्माष्टमी। तो जो त्योहार श्रावण या सावन के महीने में नहीं आता है वो इनमें से कौन सा त्योहार है मित्रों? थर्टी फोर का आंसर देखें तो भाई नागपंचमी, तीज और रक्षाबंधन तीनों ही सावन के महीने में आते हैं, लेकिन जन्माष्टमी साथियों सावन के महीने में नहीं आती है, गलत है ये। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है थर्टी फोर का सही आंसर होगा। नेक्स्ट थर्टी फाइव की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए थर्टी फाइव देख लेते हैं। पैंतीसवां प्रश्न, कटिबंधु के नाम से इनमें से कौन सा राजा प्रसिद्ध था? अजय राज, पृथ्वीराज चौहान, विग्रहराज चतुर्थ और कुंभा। तो कटिबंधु के नाम से इनमें से जिस राजा को जाना जाता था साथियों उसका नाम आपको थर्टी फाइव में देखना है। पैंतीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो विग्रहराज चतुर्थ ही साथियों कटिबंधु के नाम से प्रसिद्ध थे। कौन? विग्रहराज चतुर्थ, चौहान वंश के। विकल्प नंबर आपका जो तीसरा है थर्टी फाइव का सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। छत्तीसवां प्रश्न है, शेरशाह ने किस शासक के व्यवहार से रुष्ट होकर मारवाड़ पर आक्रमण किया था? मालदेव, चंद्रसेन, उदय सिंह और राव जोधा। तो शेरशाह सूरी के द्वारा जिस शासक के व्यवहार से रुष्ट होकर मारवाड़ पर आक्रमण किया था साथियों, उस शासक का नाम आपको थर्टी सिक्स में बताना है। छत्तीसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। शेरशाह ने साथियों मालदेव के व्यवहार से रुष्ट होकर के मारवाड़ पर आक्रमण किया था और जो युद्ध हुआ था साथियों, उस युद्ध में कौन सा युद्ध था? वो गिरी सुमेल का युद्ध। तो उस युद्ध में, उस युद्ध होने के बाद में शेरशाह सूरी ने वो प्रसिद्ध कथन भी कहा था कि भाई एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। विकल्प नंबर एक आपके बिल्कुल थर्टी सिक्स का सही आंसर है साथियों। थर्टी सेवन की ओर बढ़ेंगे तो चलिए सैंतीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर सैंतीस, अबुल फजल ने हल्दी घाटी के युद्ध को क्या कहा था? गोगुंदा का युद्ध, बादशाह का युद्ध, खमनौर का युद्ध और इनमें से कोई भी नहीं। तो कोई नहीं को तो आप हटा सकते हो यहाँ से। भाई अबुल फजल ने हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था 18 जून पंद्रह ईस्वी को महाराणा प्रताप वर्सेज अकबर के बीच में, साथियों इस युद्ध को अबुल फजल के द्वारा क्या नाम दिया गया था? खमनौर का युद्ध नाम दिया था। जबकि इसको हल्दी घाटी का युद्ध किसने कहा साथियों? कर्नल जेम्स टोड ने। विकल्प आपके जो तीन है ये थर्टी सेवन का सही आंसर है। नेक्स्ट थर्टी एट की ओर बढ़ेंगे साथियों। अड़तीसवां प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में गणेश्वर स्थल स्थित है? गंगानगर जिले में, भीलवाड़ा जिले में, भरतपुर जिले में और सीकर जिले में। तो राजस्थान के जिस जिले में गणेश्वर स्थल स्थित है उस जिले का चयन आपको थर्टी एट में करना है। मित्रों अड़तीसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं, कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो गणेश्वर स्थल इनमें से कहाँ पर स्थित है? गणेश्वर कहाँ पड़ता है? सीकर में पड़ता है साथियों। चौथा विकल्प आपके थर्टी एट का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उनचालीसवां प्रश्न, राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष शुरू की गई? 2005 में, 2007 में, 2009 में और 2011 में। तो कौन सी योजना की बात की जा रही है? मुख्यमंत्री सड़क योजना की बात की जा रही है। साथियों राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो सन 2005 में ही राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना की शुरुआत की गई थी। 39 में आपके पहला विकल्प सही है। चलिए चालीसवां प्रश्न देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर 40, इनमें से कौन सा युग्म सुमेलित है? कौन सा युग्म सुमेलित है ऐसा पूछा गया है, यूं नहीं पूछा गया है कौन सा युग्म असुमेलित है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। चुलिया जलप्रपात बनास नदी, मेनाल जलप्रपात चंबल नदी, भीमतल जलप्रपात मांगली नदी और दीर जलप्रपात मेनाल नदी। तो इनमें से जो युग्म आपको सुमेलित लगे उसका चयन आपको प्रश्न संख्या 40 में करना है। साथियों प्रश्न संख्या 40 का आंसर देखें तो भाई चुलिया जलप्रपात तो चंबल नदी पर है तो ये गलत दे रखा है। मेनाल जलप्रपात मेनाल नदी पर है, ये भी गलत दे रखा है। आपका आंसर रहेगा चालीसवें प्रश्न में भीमतल जलप्रपात, बिल्कुल ये मांगली नदी पर स्थित है। विकल्प नंबर आपका जो तीन है साथियों, चालीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे मित्रों, अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है देख।
साथियों इकतालीसवां प्रश्न है, बनास बेसिन का उत्तरी पूर्वी भाग कहलाता है। छप्पन का मैदान, मेवाड़ का मैदान, मालपुरा करौली का मैदान और कोई नहीं। तो जो बनास बेसिन का उत्तरी पूर्वी भाग है तो कोई नहीं को तो आप हटा दो भाई। बनास बेसिन का जो उत्तरी पूर्वी भाग है इसको छप्पन या मेवाड़ का मैदान नहीं कहा जाता है, बल्कि इसको मालपुरा करौली का मैदान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मालपुरा करौली का मैदान। 41 में साथियों आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो थर्ड विकल्प है ये 41 का आपका आंसर है। नेक्स्ट 42 की ओर बढ़ेंगे साथियों।
तो बयालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक तापांतर वाला जिला है? जैसलमेर, चूरू, सीकर और बाड़मेर। सर्वाधिक वार्षिक तापांतर वाला जिला पूछा गया है बयालीसवें प्रश्न में। 42 का आंसर रहेगा साथियों आपके कौन सा विकल्प? दूसरा विकल्प। भाई सर्वाधिक दैनिक तापांतर वाला जिला अगर पूछे तो फिर आपका आंसर क्या रहेगा? जैसलमेर। और सर्वाधिक वार्षिक तापांतर वाला जिला पूछे तो आपका आंसर क्या रहेगा? चूरू रहेगा। यहाँ पर वार्षिक तापांतर वाला जिला ही पूछा गया है, इस वजह से 42 में आपके जो विकल्प नंबर जो दो है साथियों, यही आपका उत्तर होगा। नेक्स्ट 43 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 43 क्या है आपके। तियालीसवां प्रश्न है, Rajasthan home stay paying guest योजना किस तिथि को लागू की गई? 21 अक्टूबर 2021, 21 नवंबर 2021, 21 दिसंबर 2021 और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों 43 का आंसर कौन सा है आपके? जो भाई कौन सी योजना की बात की जा रही है? Rajasthan home stay paying guest योजना की बात की जा रही है। और इस योजना को कब लागू किया गया था? इसको लागू किया गया था 21 अक्टूबर 2021 को। प्रथम विकल्प आपके 43 का सही आंसर है। नेक्स्ट 44 की तरफ बढ़ेंगे साथियों। चौवालीसवां प्रश्न, इनमें से कौन सी मृदा अलवर, भरतपुर तथा गंगानगर के घग्गर प्रदेश में मिलती है? अलवर में, भरतपुर में और गंगानगर के घग्गर प्रदेश में काली मिट्टी मिलती है, भूरी कछारी मिट्टी मिलती है, रेतीली बालू मिट्टी मिलती है या लाल लोमी मिट्टी मिलती है? तो भाई देखो अगर बात करें तो काली मृदा तो मिलेगी नहीं अलवर, भरतपुर और गंगानगर के घग्गर प्रदेश में, बल्कि साथियों अगर बात करें कि यहाँ पर कौन सी मिट्टी मिलती है तो यहाँ पर भूरी कचारी मृदा या भूरी कचारी मिट्टी मिलती है। दूसरा विकल्प आपके चौवालीसवें प्रश्न का सही आंसर होगा साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे फोर्टी फाइव की तरफ। पैंतालीसवां प्रश्न देखेंगे।
पैंतालीसवां क्वेश्चन है आपके, संविधान के अनुच्छेद 342 के अनुसार राजस्थान में वर्तमान में कितनी जनजातियां अधिसूचित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नौ जनजातियां, दस जनजातियां, ग्यारह जनजातियां या बारह जनजातियां। तो जो संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बयालीस है ये कहता है कि राजस्थान में कितनी जनजातियां साथियों, जो आपके बारह जनजातियां हैं इनको अधिसूचित किया गया है। कितनी जनजातियों को? बारह जनजातियों को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इस प्रश्न को। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर पैंतालीस का सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
देखिएगा छियालीसवें प्रश्न को, राजस्थान में नागरिक उड्डयन गतिविधियों के संचालन हेतु निदेशालय नागरिक विमानन का विमानन का गठन किस वर्ष किया गया? 2012 में, 2013 में, 2014 में और 2015 में। भाई नागरिक उड्डयन मतलब उड़ने से संबंधित नागरिक उड्डयन गतिविधियों के संचालन के लिए निदेशालय नागरिक विमानन का जो गठन किया गया था साथियों वो कब किया गया था? तो वो किया गया था सन 2012 ईस्वी में। विकल्प नंबर एक आपके फोर्टी सिक्स का सही आंसर है। नेक्स्ट फोर्टी सेवन की ओर बढ़ेंगे, तो चलिए फोर्टी सेवन देख लेंगे।
प्रश्न नंबर सैतालीस, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? पहला विकल्प है जालोर, दूसरा है करौली, तीसरा है अलवर और चौथा है धौलपुर। तो सबसे कम लिंगानुपात पूछा गया है। देखो प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या क्या कहलाता है? लिंगानुपात कहलाता है साथियों। और सबसे कम लिंगानुपात जो है ये राजस्थान का जो सबसे छोटा जिला कौन सा? धौलपुर है। बिल्कुल यहीं का सबसे कम लिंगानुपात है, जबकि सर्वाधिक लिंगानुपात भी आपको पता होना चाहिए कहाँ का है, डूंगरपुर का। कितना है? नाइन नाइन फोर, नौ सौ चौरानवे। विकल्प नंबर आपका जो चार है, फोर्टी सेवन का सही आंसर है। नेक्स्ट फोर्टी एट की ओर बढ़ेंगे साथियों। अड़तालीसवां प्रश्न है, मारवाड़ में वीरता साहित्य सेवा के लिए सिरोपाव था, पालकी सिरोपाव था, हाथी सिरोपाव था, घोड़ा सिरोपाव था और कड़ा दुशाला सिरोपाव था। तो अड़तालीसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 48 का कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? भाई मारवाड़ में वीरता साहित्य और साहित्य सेवा के लिए जो सर्वोच्च सिरोपाव था वो कौन सा था? हाथी सिरोपाव था साथियों। विकल्प दो आपके 48 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 49 की ओर बढ़ेंगे।
जो आपके प्रश्न संख्या उनपचास है, जयसिंह द्वितीय ने इनमें से किस शहर में जंतर मंतर नहीं बनवाया था? जयपुर में, बनारस में, मथुरा में और अयोध्या में। तो जयसिंह द्वितीय के द्वारा जिस शहर में जंतर मंतर नहीं बनवाया गया था उस शहर का बारे में आपको बताना है। देखो इन्होंने जयपुर में भी बनवाया था, बनारस ने, बनारस में भी बनवाया था जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर, और मथुरा में भी बनवाया था, लेकिन अयोध्या में इन्होंने जंतर मंतर का निर्माण नहीं करवाया था साथियों। तो फिर उनचासवें प्रश्न में कौन सा आंसर रहेगा आपके? जो फोर्थ विकल्प है, फोर्टी नाइन का आपका आंसर है। अगले क्वेश्चन में क्या है देख लेते हैं।
देखिएगा प्रश्न नंबर 50 को, राजस्थान के इतिहास में पट्टा रेख से क्या अभिप्राय है? आकलित राजस्व, आयात निर्यात कर, सैन्य कर और बेगार। भाई राजस्थान में राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था भी आपके एक टॉपिक दे रखा है, वहां पर एक शब्द भी आता है उसके अंतर्गत पट्टा रेख। तो राजस्थान के इतिहास में पट्टा रेख का अर्थ पूछा गया है साथियों। राजस्थान के इतिहास में पट्टा रेख का मतलब आकलित राजस्व से है। किससे है? आकलित राजस्व से, कि भाई टोटल कितना राजस्व या कर इकट्ठा होगा, इसके लिए पट्टा रेख शब्द का प्रयोग किया जाता था। विकल्प एक ही सही रहेगा प्रश्न नंबर 50 में। इक्यानवे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 51 है आपके, राजस्थान की प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे शांतिलाल चपलोत, नरोत्तम लाल जोशी, सुमित्रा सिंह और कोई नहीं। तो कोई नहीं को तो यहाँ यहाँ से आप हटा सकते हो। भाई देखो राजस्थान की जो प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे वो उनका नाम क्या है साथियों? नरोत्तम लाल जोशी। क्या नाम है उनका? नरोत्तम लाल जोशी ही राजस्थान की प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे। विकल्प नंबर दो आपके 51 में सही है। नेक्स्ट 52 की ओर बढ़ेंगे।
बावनवा प्रश्न है, राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? Butea monosperma, Bauhinia variegata, Nelumbo nucifera, Tecomella undulata. तो साथियों प्रश्न नंबर बावन का आंसर बताइए। देखिएगा राजस्थान का जो राज्य पुष्प है वो कौन सा इनमें से आता है? तो भाई वैसे तो आपको पता है कि भाई राजस्थान का राज्य पुष्प क्या है, रोहिड़ा, लेकिन इसका वैज्ञानिक नाम भी आपको पता होना चाहिए साथियों। तो भाई इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये है क्या है, टेकुमेला अंडुलेटा। विकल्प नंबर आपका चार सही है 52 में। नेक्स्ट 53 की ओर बढ़ेंगे।
साथियों आपके 53 में है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? अनुच्छेद 161, अनुच्छेद एक सौ बासठ, अनुच्छेद एक और अनुच्छेद एक तो भाई मुख्यमंत्री की नियुक्ति की बात की जा रही है, किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है साथियों। और जिस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है वो अनुच्छेद आपको 53 में बताना है साथियों। वो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद एक है। चौथा विकल्प आपके 53 का आंसर होगा। 54 में क्या है? क्या
साथियों चौवनवा प्रश्न है, खरीफ और रबी की गिरदावरी के दौरान स्थल निरीक्षण करना एवं सत्यापित का रिपोर्ट करने का दायित्व है तहसीलदार का, अध्यापक का, कानूनगो का और पटवारी का। तो भाई देखो खरीफ खरीफ की फसल है या रबी की फसल है, गिरदावरी के दौरान स्थल पर निरीक्षण करना, सत्यापित कर रिपोर्ट करने का जो दायित्व है ये किसका होता है, ये किसका काम होता है, पटवारी का काम होता है साथियों। चौथा विकल्प जो है आपके प्रश्न नंबर 54 का आंसर होगा। तो चलिए पचपनवा प्रश्न देख लेते हैं। 55 में क्या है आपके, राजस्थान में नौकरशाह संगठन का प्रमुख कौन है? मुख्यमंत्री, कार्मिक सचिव, गृह सचिव और मुख्य सचिव। राजस्थान में नौकरशाह संगठन का प्रमुख पूछा गया है साथियों। 55 का आंसर देखें तो जो मुख्य सचिव होता है बिल्कुल यही राजस्थान में नौकरशाह संगठन का प्रमुख होता है। हो सकता है बहुत सारे लोग मुख्यमंत्री पे गए होंगे, लेकिन इसका आंसर मुख्यमंत्री नहीं रहेगा, बल्कि इसका आंसर मुख्य सचिव रहेगा साथियों। चौथा विकल्प 55 में सही है। नेक्स्ट 56 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा 56 है आपके, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है उसका चयन करना है। वस्त्र नगरी भीलवाड़ा, सीमेंट नगरी चित्तौड़, सोडियम सल्फेट डिडवाना, शिक्षा नगरी जोधपुर। तो साथियों इनमें से जो सुमेलित नहीं है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या छप्पन में करना है। देखिएगा छप्पनवें प्रश्न का आंसर देखिए तो वस्त्र नगरी किसको कहा जाता है? भीलवाड़ा को। सीमेंट नगरी किसको कहा जाता है? चित्तौड़ को। सोडियम सल्फेट के लिए डिडवाना नागौर प्रसिद्ध है, लेकिन शिक्षा नगरी जोधपुर को नहीं, बल्कि शिक्षा नगरी किसको कहा जाता है साथियों? कोटा को कहा जाता है। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है 56 का सही उत्तर है। नेक्स्ट है 57 की ओर बढ़ेंगे।
साथियों, प्रश्न संख्या सत्तावन को देखते हैं। महाराजा श्री उम्मेद मिल्स लिमिटेड किस वर्ष स्थापित की गई थी? 1934 में, उनचालीस में, बयालीस में और 1946 में। सत्तावनवें प्रश्न का आंसर बताइएगा। अच्छा, डेढ़ सौ प्रश्न है पूरे। किसी प्रश्न में अगर कोई डाउट हो, जैसे एक दो प्रश्नों में हो सकता है कुछ मिस्टेक हुई हो, तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो साथियों, निश्चित रूप से उसको सुधारा जाएगा। देखो ये जो प्रश्न है ना, ये महाराजा श्री उम्मेद मिल्स लिमिटेड वाला, तो इस प्रश्न का आंसर दो, दो सन मिलते हैं, एक तो उन्नीस सौ उनचालीस और एक उन्नीस सौ बयालीस। अगर उन्नीस सौ बयालीस ऑप्शन में नहीं हो तो उन्नीस सौ उनचालीस आपका आंसर रहेगा साथियों। तो इस हिसाब से उन्नीस सौ बयालीस भी है तो फिर हम तीसरे विकल्प पे जाएंगे। बिल्कुल तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा। ये विकल्प में नहीं है तो उन्नीस सौ उनचालीस भी इसका आंसर कहीं जगह देखने को मिल जाता है आपको। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
एट बेणेश्वर धाम किन तीन नदियों के संगम पर स्थित है? सोम माही जाकम, सोम माही कोठारी, सोम जाकम पार्वती और चंबल बनास लूनी। बेणेश्वर धाम जिन तीन नदियों के संगम पर स्थित है साथियों, उस नदियों का, उन नदियों का नाम आपको 58 में बताना है। 58 का आंसर देख लेते हैं। तो साथियों बेणेश्वर धाम कहाँ पर? डूंगरपुर में पड़ता है। और बात करें कि ये किन नदियों के संगम पर है, तो भाई ये सोम, माही और जाकम नदियों के संगम पर स्थित है। 58 में आपके पहला विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट 59 की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर उनसठ है, तिलवाड़ा का मल्लीनाथ मंदिर किस नदी के तट पर अवस्थित है? लूणी नदी के तट पर, माही नदी के तट पर, जवाई नदी के तट पर और सुगड़ी नदी के तट पर। तो साथियों 59 का आंसर देखें कौन सा विकल्प सही है। जो तिलवाड़ा का मल्लीनाथ मंदिर है ये जिस नदी के तट पर अवस्थित है उस नदी का नाम क्या है साथियों? लूणी नदी। विकल्प आपके 59 में एक सही रहेगा। नेक्स्ट साठवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या 60, राजस्थान का राज्य कवि है चंदर बरदाई, सूर्यमल मिश्रण, विजयदान देथा और जयानक। तो राज, राजस्थान का जो राजकवि है उनका नाम आपको प्रश्न संख्या 60 में बताना है। साथियों साठवें प्रश्न का आंसर क्या है? क्या चंदर बरदाई राजस्थान के राज्य कवि है, विजयदान देता है, जयानक है या सूर्यमल मिश्रण है? साठवें प्रश्न का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर 2। तो बिल्कुल सूर्यमल मिश्रण ही राजस्थान के राजकवि है। दूसरा विकल्प आपके साठवें प्रश्न का आंसर है। नेक्स्ट बढ़ेंगे इकसठवें प्रश्न की तरफ। साथियों इकसठवां प्रश्न है, नगर निगम की सभा की अध्यक्षता कौन करता है? सभापति करता है, नगर आयुक्त करता है, जिला मजिस्ट्रेट करता है या मेयर करता है? तो नगर निगम की जो सभा होती है इसकी अध्यक्षता करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है साथियों? आपके जो मेयर होता है इनके द्वारा ही नगर निगम की सभा की अध्यक्षता की जाती है। फोर्थ विकल्प आपके 61 में सही है। नेक्स्ट 62 की ओर बढ़ेंगे।
बासठवां प्रश्न है, राज्य स्तरीय भैंस प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? मालपुरा टोंक में, सेवर भरतपुर में, सूरतगढ़ बीकानेर में और वल्लभनगर उदयपुर में। तो भाई जो राज्य स्तरीय भैंस प्रजनन केंद्र है ये राजस्थान में कहाँ पर स्थित है साथियों? तो भाई ये आपके उदयपुर में स्थित है और उदयपुर में भी कहाँ पर? वल्लभ नगर में। याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राज्य स्तरीय भैंस प्रजनन केंद्र राजस्थान में वल्लभ नगर उदयपुर में स्थित है। बासठवें प्रश्न का जो चौथा विकल्प है यह आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 63 की तरफ। तिरसठवां प्रश्न है, राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ पर है? उदयपुर में, जयपुर में, जोधपुर में और अजमेर में। तो राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ मुख्य पीठ पूछी गई है। मित्रों 63 का आंसर देखते हैं कौन सा विकल्प सही है। तो भाई जो मुख्य पीठ है ये तो जोधपुर में स्थित है और इसकी खंडपीठ कहाँ पर स्थित है? एकमात्र कहाँ? जयपुर में साथियों। याद रखना इसको भी आपको 63 में। विकल्प नंबर जो आपका तीसरा है ये आपका आंसर होगा साथियों। तो चलिए आगे बढ़ेंगे 64 की तरफ।
साथियों 64 है आपके, जाहर पीर किस लोक देवता को कहा जाता है? रामदेव जी को, देवनारायण जी को, गोगा जी को या पाबू जी को? तो इनमें से जिस लोक देवता को जाहर पीर कहा जाता है उस लोक देवता के बारे में आपको प्रश्न संख्या चौसठ में देखना है। और साथियों चौसठवें प्रश्न का आंसर देखें तो जो लोक देवता है गोगा जी, बिल्कुल गोगा जी को ही जाहर पीर के नाम से जाना जाता है। किनको? गोगा जी को। बिल्कुल तीसरा विकल्प आपके 64 का आंसर होगा। 65 की तरफ बढ़ेंगे।
राजस्थान में गोल्डन सिटी के नाम से प्रसिद्ध है जयपुर, जालोर, जैसलमेर और जयपुर। तो इनमें से गोल्डन सिटी के नाम से क्या प्रसिद्ध है साथियों? 65 का आंसर बताइएगा। पैंसठवें प्रश्न में आंसर क्या रहेगा? भाई गोल्डन सिटी कहा जाता है जैसलमेर को। किसको कहा जाता है? जैसलमेर को ही गोल्डन सिटी कहा जाता है। विकल्प नंबर तीन आपके 65 का सही उत्तर है। नेक्स्ट साथियों सिक्सटी सिक्स की ओर बढ़ेंगे। तो साथियों छाछठवां प्रश्न है आपके, खेजड़ी को राजस्थान के राज्य वृक्ष का दर्जा कब दिया गया था? उन्नीस सौ इक्यासी में दिया गया था, उन्नीस सौ तिरासी में दिया गया था, उन्नीस सौ पिचासी में दिया गया था या उन्नीस सौ सत्तासी में दिया गया था? साथियों 66 का आंसर देखो भाई, देखो ये आपके जो प्रतीक चिन्ह है, जैसे राजस्थान का राज्य वृक्ष है, राजस्थान का राज्य पुष्प है, राजस्थान का राज्य पशु है, इन सभी को आपको याद रखना है साथियों। तो देखो 66 का आंसर देखते हैं, खेजड़ी को राजस्थान के राज्य वृक्ष का दर्जा कब दिया गया था साथियों? भाई राजस्थान का राज्य वृक्ष क्या है? खेजड़ी, और इसको राज्य वृक्ष का दर्जा दिया गया था सन उन्नीस सौ तिरासी में। दूसरा विकल्प आपके 66 का सही उत्तर है। नेक्स्ट है 67 की ओर बढ़ेंगे साथियों। सड़सठवां प्रश्न है आपके, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीकानेर जिले में, टोंक जिले में, जयपुर जिले में और जैसलमेर जिले में। भाई देखो कौन से अनुसंधान संस्थान की बात की जा रही है? केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान की बात की जा रही है और ये राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? टोंक जिले में स्थित है साथियों। विकल्प नंबर आपका जो दो है 67 का सही उत्तर होगा।
तो साथियों अड़सठवां प्रश्न है, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में
सामान्य परिवार के लिए बीमा प्रीमियम राशि कितनी है? आठ सौ पचास रुपये आजीवन, आठ सौ पचास रुपये मासिक, आठ सौ पचास रुपये प्रतिवर्ष, आठ सौ पचास रुपये प्रति छः माह। देखो, एक योजना है जिसका नाम क्या है? मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। इसमें सामान्य परिवार के लिए जो बीमा प्रीमियम राशि है साथियों, एक वर्ष में एक बार कितने रुपए? आठ सौ पचास रुपये जमा कराना पड़ेगा। आठ सौ पचास रुपये प्रतिवर्ष, मासिक भी नहीं है, आजीवन भी नहीं है और प्रति छः माह भी नहीं है, बल्कि प्रतिवर्ष आठ सौ पचास रुपये। तो विकल्प नंबर जो तीन है आपके अड़सठवें प्रश्न का आपका आंसर होगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर से सिक्सटी नाइन, उनहत्तरवें प्रश्न की।
सिक्सटी नाइन है साथियों आपके, भगवान आदिनाथ को समर्पित प्रसिद्ध रणकपुर जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो विकल्पों को देखिएगा मित्रों, पहला विकल्प पाली, दूसरा चित्तौड़, तीसरा बीकानेर और चौथा बूंदी। भगवान आदिनाथ को समर्पित प्रसिद्ध रणकपुर का जो जैन मंदिर है ये राजस्थान में कहाँ पर स्थित है साथियों? विकल्प कौन सा सही रहेगा? तो भाई ये रणकपुर का जैन मंदिर पाली में स्थित है। कौन से जिले में? पाली जिले में। पहला विकल्प आपके 69 का सही आंसर है साथियों। आगे बढ़ते हैं सत्तरवें प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर सत्तर, स्वास्थ्य मित्र का संबंध किस योजना से है? भाई देखो, विकल्प पहला है आपके मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, दूसरा है निरोगी राजस्थान अभियान, तीसरा है मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना और चौथा है मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा वितरण योजना। तो स्वास्थ्य मित्र का संबंध जिस योजना से है उस योजना के बारे में आपको प्रश्न संख्या सत्तर में बताना है। साथियों, स्वास्थ्य मित्र का संबंध इनमें से निरोगी राजस्थान अभियान से है। दूसरा विकल्प आपके सत्तरवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं सेवेंटी वन की तरफ। सेवेंटी वन है आपके मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना कब से लागू की गई थी? दो सितंबर 2011, दो सितंबर 2010, दो अक्टूबर 2011, दो अक्टूबर 2010। तो कौन सी योजना की बात की जा रही है? मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा वितरण योजना की। साथियों इकहत्तरवें प्रश्न का कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो विकल्प नंबर तीन है, दो अक्टूबर 2011 को। पता है ना दो अक्टूबर को क्या हुआ था? तो दो अक्टूबर 2011 को मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना लागू की गई थी। विकल्प नंबर तीन आपके 71 में सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिएगा बहत्तरवां प्रश्न, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसके स्थान पर प्रतिस्थापित होगी? सर्व शिक्षा अभियान के स्थान पर, आरटीई 2009 के स्थान पर, एनसीएफ 2005 के स्थान पर और एनईपी 1986 के स्थान पर। अच्छा, एक चीज याद रखना, होता क्या है कि आप 150 में से 140 क्वेश्चन के आसपास अटेंड कर लेते हो, पाँच दस क्वेश्चन ही छोड़ते हो ज़्यादा से ज़्यादा, जबकि बहुत सारे प्रश्नों में आपको डाउट होता है और उस वजह से नेगेटिव मार्किंग होने के कारण आपके नंबर कम होते हैं साथियों, नंबर कम आते हैं फिर आपके। तो ऐसी स्थिति नहीं होना चाहिए एग्जाम में। ये चीज़ आपको अभी से इस चीज़ को सीखना पड़ेगा। कम से कम आप यूँ मानिए 120 से लेकर के 130 क्वेश्चन के आसपास अटेंड किया करो, ये सबसे बेस्ट है। 120 से 130 के बीच में 135 तक भी आप जा सकते हो, लेकिन 140-45 तक तो कभी मत जाना, क्योंकि अन्य अगर आप कंफर्म हो तो भले 150 ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मुझे पता है कि एग्जाम में क्वेश्चन लगभग 15-20 क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो पल्ले ही नहीं पड़ेंगे आपके। 15 से 20 क्वेश्चन अगर पल्ले पड़ेंगे भी तो भी डाउट रहेगा उनमें, तो उनको छोड़ देना। अभी से इस चीज़ की आदत डालना सीखो आप बिल्कुल, ताकि आपका जो स्कोर है वो अच्छा बना रहे। नहीं तो अच्छे, अ, अ, अच्छे प्रश्नों हल करने के बाद अगर आप 110 क्वेश्चन भी कर देते हो और 20 क्वेश्चन गलत कर देते हो तो फिर आपके 100 क्वेश्चन बचेंगे। तो ये चीज़ें आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो है इस किसके स्थान पर प्रतिस्थापित की गई साथियों? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 के स्थान पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 प्रतिस्थापित होगी। आपके फोर्थ विकल्प 72 में सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
73 आपके एस I Q E परियोजना का संचालन किसके द्वारा किया गया? कौन सी योजना? S I Q E. S I R T Udaipur के द्वारा, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा, यूनिसेफ, यूनिसेफ एवं बौद्ध शिक्षा समिति के द्वारा और आर बी एस सी राजस्थान के द्वारा। तो मित्रों 73 का आंसर देखते हैं कौन सा विकल्प सही रहेगा भाई। जो एस I Q E है इसका संचालन निदेशालय माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा किया गया साथियों। तो साथियों दूसरा विकल्प बिल्कुल सही आंसर है, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा ही एस I Q E परियोजना का संचालन किया गया। चलिए आगे बढ़ेंगे 74 की तरफ। 74 में क्या है देखेंगे मित्रों, एसएमसी का गठन कितने वर्ष के बालकों हेतु किया जाता है? 3 से 14 वर्ष के बालकों हेतु, 6 से 18 वर्ष के बालकों हेतु, 6 से 14 वर्ष के बालकों हेतु और 14 से 18 वर्ष के बालकों हेतु। तो प्रश्न संख्या, अ, 74 में आंसर देखें तो कौन सा विकल्प सही रहेगा? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? 3 से 18, 6 से 18, 6 से 14 या 14 से 18। 74 का आंसर कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? विकल्प नंबर 3, क्योंकि एसएमसी का गठन, अ, कक्षा 1 से 8 तक के विद्यालयों में किया जाता है और 1 से 8 तक के विद्यालयों में कितने वर्ष के बालक पढ़ते हैं? 6 से 14 वर्ष के बालक। तो बिल्कुल आपके जो तीसरा विकल्प है 74 का सही उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे 75 की तरफ। 75 में क्या है देख लेते हैं भाई। प्रश्न नंबर 75, स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र उन्नति की राष्ट्रीय पहल किसका नाम है? दीक्षा राइस का, निष्ठा का, एस I Q E का या इस्माइल का? तो क्या है पूरा नाम? स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र उन्नति की राष्ट्रीय पहल, ये जिसका पूरा नाम है वो बताना है। तो भाई ये किसका पूरा नाम है साथियों? निष्ठा का ये पूरा नाम है। क्या पूरा नाम है? स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र उन्नति की राष्ट्रीय पहल। सेकंड विकल्प आपके 75 में सही है भाई। आधा टेस्ट तो आपके कंप्लीट हो चुका है, 75 प्रश्नों को हमने हल कर लिया है साथियों। 75 प्रश्न और बच रहे हैं तो वो कल नहीं, वो भी अभी करेंगे। चलिए 76 की ओर बढ़ेंगे।
साथियों प्रश्न नंबर 76, एक सेकंड थोड़ा देखने में प्रश्न को देखने में प्रॉब्लम आएगी। इस्माइल कार्यक्रम के क्रियान्वयन हेतु सोशल मीडिया के माध्यम से ई कंटेंट उपलब्ध करवाने के लिए कितने प्रकार के व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए? तो सीधी बात यह है कि इस्माइल कार्यक्रम में कितने प्रकार के व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए थे, ऐसा प्रश्न सेवेंटी सेवेंटी सिक्स पूछ रहा है। एक प्रकार के, दो प्रकार के, तीन प्रकार के या चार प्रकार के। तो भाई इस्माइल कार्यक्रम में कितने प्रकार के व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए थे साथियों? दो प्रकार के व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए थे। दूसरा विकल्प आपके 76 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 77 की ओर बढ़ेंगे। मित्रों सतहत्तरवां प्रश्न है, एनईपी 2020 में किस प्रकार के आकलन को अपनाने की परिकल्पना नहीं की गई है? योगात्मक आकलन, नियमित आकलन, रचनात्मक आकलन और इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं को तो आप यहाँ से हटा सकते हो। जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, इसमें नियमित और रचनात्मक आकलन को अपनाने अपनाने पर बल दिया गया है, लेकिन योगात्मक की बात नहीं की गई है। इस वजह से आपके 77 में कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो विकल्प नंबर एक है आपके 77 का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों 78 की तरफ। प्रश्न नंबर अठहत्तर, शिक्षा वाणी के शिक्षा वाणी को सुनने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? आर के एस एम बी के app, Diksha app, news on air, Prashant Bharti official app और इनमें से सभी। तो भाई शिक्षा वाणी को सुनने के लिए जो ऐप लॉन्च किया गया था उस ऐप के बारे में आपको 78 में बताना है। मित्रों राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम और दीक्षा, इन दोनों को ही नहीं, इन दोनों को नहीं, इन दोनों को ही नहीं क्या, इन दोनों को नहीं बल्कि news on air Prashant Bharti official app को लॉन्च किया गया था शिक्षा वाणी कार्यक्रम को सुनने के लिए। विकल्प नंबर जो आपके तीन है 78 का सही आंसर है। नेक्स्ट is 79 की ओर।
सेवेंटी नाइन है आपके कोविड के दौरान अध्ययन में हुई क्षति की भरपाई के लिए स्कूली विद्यार्थियों के लिए तीन माह की अवधि का ब्रिज कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसका नाम क्या है? आर के एस एम बी के, दीक्षा राइस, बेसलाइन असेसमेंट और कोई नहीं। तो कोई नहीं को तो आप हटा दीजिए। भाई कोविड में अध्ययन में क्षति हुई, लर्निंग लॉस हुआ एक तरह से, तो उसको भरपाई के लिए ब्रिज कार्यक्रम चलाया जा रहा है साथियों। उस कार्यक्रम का नाम आपको बताना है, तो उस कार्यक्रम का नाम है आर के एस एम बी के, राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम। पहले तो यह तीन माह की अवधि के लिए चलाया गया था, लेकिन बाद में इसको बढ़ा दिया गया है और इस पर अनेक प्रकार के कार्य किए जाते हैं वर्तमान में। तो विकल्प एक आपके 79 का सही उत्तर है। चलिए प्रश्न संख्या 80 की ओर बढ़ेंगे।
देखिएगा अस्सीवें प्रश्न को एफ एल एन का पूरा नाम पूछा गया है साथियों। किसका? एफ एल एन का पूरा नाम पूछा गया है अस्सीवें प्रश्न में। विकल्प है आपके सामने fundamental literacy and numeracy, foundational literature and numeracy, foundational literacy and number और फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी। तो साथियों आपको एफ एल एन का पूरा नाम बताना है प्रश्न संख्या 80 में। और अस्सीवें प्रश्न का आंसर देखें तो एफ से क्या बनता है साथियों? Foundational F L N, foundational literacy and numeracy, बिल्कुल यही एफ एल एन का पूरा नाम है।
अतः आपके अस्सीवें प्रश्न में चौथा विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट 81 की ओर बढ़ेंगे तो 81 है आपके, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत की गई 2019-20, 2020-21, 2021-22, 2022-23। तो 81 का आंसर बताइए। मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की बात की जा रही है, 81 में कौन सा विकल्प सही रहेगा? साथियों 81 का आंसर देखते हैं तो भाई आपके जो तीसरा विकल्प है, कौन सा विकल्प? तीसरा विकल्प साथियों 81 का बिल्कुल सही आंसर होगा 2021-22 में मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत की गई थी। तीसरा विकल्प आपके 81 का सही आंसर है। नेक्स्ट 82 की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर बयासी, निरोगी राजस्थान अभियान की शुरुआत कब हुई? कौन से अभियान? निरोगी राजस्थान अभियान 18 दिसंबर 2019, 18 दिसंबर 2020, 2021 या 2022। तो भाई 82 का आंसर देखे, जो निरोगी राजस्थान अभियान है इसकी शुरुआत हुई थी 18 दिसंबर 2019 को। विकल्प एक आपके 82 का सही आंसर होगा। नेक्स्ट 83 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। देखिएगा प्रश्न नंबर 83 को, राजस्थान सरकार द्वारा शिक्षा में किए जा रहे नवाचार एवं आधारभूत आधारभूत सुविधाओं को बढ़ाने में सहयोग राशि निम्न में से किस पोर्टल द्वारा प्रदान की जा सकती है? तो सीधी सी बात है कि आपको सहयोग राशि देनी है तो किस पोर्टल से दोगे? शाला दर्पण के माध्यम से दोगे, शाला दर्शन से दोगे, दीक्षा से दोगे या ज्ञान संकल्प पोर्टल से दोगे? तो भाई आधारभूत सेवाएं बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट विद्यालय में साथियों यदि आपको सहयोग करना है तो उसके लिए जो पोर्टल होता है वो कौन सा पोर्टल होता है? ज्ञान संकल्प पोर्टल होता है मित्रों। वो 83 में आपके चौथा विकल्प सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे 84 की तरफ। मित्रों चौरासीवां प्रश्न है, बालिकाओं के लिए निःशुल्क साइकिल वितरण योजना प्रारंभ होने का वर्ष है 2007 8, 8 9, 9 10, 10 11। तो भाई बालिकाओं के लिए निःशुल्क साइकिल वितरण योजना की बात की जा रही है और 84 का आंसर देखें तो विकल्प नंबर जो एक आपके है वो आपका सही आंसर है। साथियों 2007-8 में ही बालिकाओं के लिए निःशुल्क वितरण साइकिल निःशुल्क साइकिल वितरण योजना प्रारंभ की गई थी। और ये जो साइकिलें दी जाती है वो कौन सी कक्षा की बालिकाओं को दी जाती थी? दी जाती है कक्षा नौवीं की बालिकाओं को दी जाती है साथियों, क्योंकि आठवीं तक तो क्या गांव में विद्यालय होते हैं तो पास में तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन नौवीं में थोड़ी दूर जाना पड़ता है ना, तो फिर बालिकाओं को विशेष तौर पे समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इसलिए उनको कक्षा नौवीं में साइकिलें दी जाती है। तो पहला विकल्प आपके 84 का सही आंसर है। नेक्स्ट 85 की ओर बढ़ेंगे। साथियों पिचासीवां प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब की गई? 22 जनवरी 2015, 22 जनवरी 2016, 2017 या 2018। 22 जनवरी तो याद रखना है आपको कि भाई जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना है इसका संबंध 22 जनवरी से तो है, लेकिन सन भी याद रखना है बिल्कुल कंफर्मेशन के रूप में। साथियों पिचासीवां प्रश्न में जो है इसका आंसर क्या रहेगा? 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की गई थी। खास तौर पे याद रखना, एक तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, एक तो ये योजना, और एक और योजना आती है साथियों और योजना आती है साथियों स्वच्छ भारत अभियान। तो इन दोनों में से प्रश्न आने के बहुत ज्यादा चांसेज है। 85 में कौन सा विकल्प सही रहेगा आपके? जो विकल्प नंबर एक है, 22 जनवरी 2015 को ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की गई थी। पहला विकल्प आपके 85 में सही है। नेक्स्ट 86 की ओर बढ़ेंगे साथियों। छियासीवां प्रश्न है, एनईपी 2020 के अंतर्गत शिक्षा के अधिकार कानून को किस आयु वर्ग से संबंधित किया गया है? 6 से 14 वर्ष, 6 से 18 वर्ष, 3 से 18 वर्ष और 0 से 18 वर्ष। तो 86 का आंसर बताइएगा। जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है, इसके अंतर्गत शिक्षा के अधिकार कानून को जिस आयु वर्ग से संबंधित किया गया है वो आयु वर्ग इनमें से कौन सा है साथियों? 3 से 18 वर्ष तक के बालकों को इसमें लिया गया है। विकल्प नंबर 3 आपके 86 का सही आंसर है। नेक्स्ट 87 की ओर बढ़ेंगे। सत्यासीवां प्रश्न है, सक्षम अभ्यास दृष्टि व जागृति किस कार्यक्रम के अंग है? क्या क्या? सक्षम अभ्यास दृष्टि व जागृति, संबलन अभियान के बालिका शिक्षा में नवाचार, शाला दर्पण और शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम। साथियों 87 का आंसर बताओ, 87 में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो भाई जो सक्षम अभ्यास दृष्टि और जागृति है, ये जिस कार्यक्रम के अंग है वो है बालिका शिक्षा में नवाचार कार्यक्रम। दूसरा विकल्प आपके 87 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 88 की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो अट्ठासीवां प्रश्न है, हाल ही में राज किस राज्य को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? मध्य प्रदेश को, गुजरात को, राजस्थान को और पंजाब को। तो साथियों हाल ही में जो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2022 है, इससे किसे सम्मानित किया गया? किस राज्य को? राजस्थान राज्य को। विकल्प बिल्कुल आपके तीसरा जो है 88 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 89 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 89 में क्या है देखते हैं। राजस्थानी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? कमल रंगा को, अनुराधा रॉय को, परवीन दशरथ को और गायत्री बाला को। तो भाई देखो राजस्थानी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 जो है ये किसे दिया गया साथियों? 89 का आंसर देखें तो ये दिया गया था कमल रंगा को। किसको दिया गया? कमल रंगा को। पहला विकल्प आपके 89 में सही उत्तर है। नेक्स्ट नब्बेवा प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 90, राजस्थान के खिलाड़ियों के लिए, एक सेकंड रुकना, राजस्थान के खिलाड़ियों के लिए ब्लॉक स्तर पर स्टेडियम निर्माण के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? राजीव गांधी खेल प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री खेल योजना, मेजर ध्यानचंद योजना और राजस्थान खेल विकास योजना। तो जो राजस्थान के खिलाड़ी है इनके लिए साथियों ब्लॉक स्तर पर स्टेडियम निर्माण के लिए जो योजना चलाई जा रही है वो इनमें से कौन सी योजना है? मेजर ध्यानचंद योजना है वो। थर्ड विकल्प आपके नब्बेवें प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए इक्यानवे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
तो इक्यानवा प्रश्न देखने से पहले आप सभी को बता दूं कि 91 से लेकर के
120 तक के जो प्रश्न हैं वो लेवल एक वालों के लिए है, ठीक है। इक्यानवे से लेकर के 120 तक, भाई 90 प्रश्न तो दोनों लेवल के लिए थे, कॉमन प्रश्न थे। अब इक्यानवे से लेकर के 120 तक के जो प्रश्न हैं ये लेवल एक वालों के लिए है। वापिस 121 से लेकर के 150 तक के जो प्रश्न हैं ये लेवल एक प्लस लेवल दो all subject, science maths Hindi हो या आपके अन्य कोई भी सब्जेक्ट हो, सभी के लिए मित्रों। तो इक्यानवे से लेकर के 120 तक तो यहाँ पर लेवल एक वालों के लिए है, ये चीज क्लियर याद रखना है। चलिए इक्यानवे प्रश्न देखेंगे। इसके बाद में देखो, अगर आप लेवल दो से हो ना तो आप डायरेक्टली एक सौ बीसवें क्वेश्चन पे चल जाओ। एक सौ बीसवें से फिर 150 तक के प्रश्नों को भी आप हल करना साथियों। 91 है आपके सम, देखिए रिक्त स्थान है जिसकी पूर्ति करनी है, इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है। Some man come to my house, a one the और फोर्थ विकल्प है नॉन ऑफ दिस. तो यहाँ पर देखिएगा, अगर बात करें तो ए सम मैन तो होगा नहीं, वन सम मैन भी नहीं होगा, बल्कि the some man come to my house. विकल्प नंबर जो आपके चार है, 91 का सही उत्तर है साथियों। नेक्स्ट 92 की तरफ बढ़ेंगे, तो चलिए बानवेवा प्रश्न देखेंगे मित्रों। 92 है do you know the lady who, वापस रिक्त स्थान है जिसकी पूर्ति करनी है, out, just gone, he just gone, sorry has just gone, had just gone, went gone. तो देखिएगा do you know the lady who out, तो साथियों जस्ट गोन आएगा, हेज जस्ट गोन आएगा, हेड जस्ट गोन आएगा या वेंट गोन आएगा। 92 का आंसर देखे तो भाई यहाँ पर आएगा has just gone, do you know the lady who has just gone out. Second विकल्प आपके 92 में सही है। नेक्स्ट 93 की तरफ बढ़ेंगे। 93 आपके who taught you English, who taught you English. अब आपको इसको बदलना है तो पहला विकल्प by whom were you taught English, were you taught English, English is not tough, who is teaching English. तो साथियों 93 का आंसर देखें कौन सा विकल्प सही रहेगा भाई, हु टफ यू इंग्लिश, इसका सही आंसर होगा by whom were you taught English. प्रथम विकल्प आपके 93 का सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 94 है द वाइंड, रिक्त स्थान है वापस द कैंडल. फ्रेजल वर्ब में आपको इसको देखना है, blew away, blow away, blew out, blown out. तो यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए फ्रेजल वर्ब के अनुसार। साथियों 94 का आंसर देखें तो भाई the wind blew out, blew out का मतलब हवा से, हवा से होता है साथियों, तेज हवा का झोंका इस प्रकार से कि भाई तेज हवा के झोंके से कैंडल बुझ गया। विकल्प नंबर आपका जो तीन है 94 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 95 की
95 है he said to me this morning my wife is ill. Indirect speech से संबंधित क्वेश्चन है, विकल्प को देखिएगा। पहला है he told me that morning that his wife is ill. Second है he said me that morning that his wife is ill.
थर्ड है he told me this morning that his wife is ill और फोर्थ है he told me that morning that my wife was ill. तो 95 का आंसर बताइए मेरे साथियों, प्रश्न संख्या पंचानवे में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो चलिए आंसर देख लेते हैं। देखिएगा ही सेड टू मी का बन जाएगा he told me, this morning my का बन जाएगा that his wife is ill. तो बिल्कुल विकल्प नंबर आपका जो थर्ड है आपके 95 का सही उत्तर है। नेक्स्ट 96 की ओर बढ़ेंगे।
मित्रों 96 से आपके गणित का क्वेश्चन है। एक व्यक्ति अपने धन की 20% राशि से वंचित हो जाता है, शेष राशि में से 25% खर्च करने के बाद उसके पास 480 रुपये बचते हैं, तो उसके पास मूलतः कितनी राशि थी? भाई देखो 20% राशि से वंचित हो रहा है, शेष राशि में से भी कितने कितने परसेंट खर्च किए उसने, 25%, फिर भी उसके पास कितने रुपए बच रहे, 480। तो उसके पास मूल राशि पूछी गई है साथियों 96 में। आप इस क्वेश्चन को रोक करके देखिएगा साथियों, वीडियो रोक करके आप इस क्वेश्चन का हल निकाल सकते हो। आपके अगर चौथा विकल्प आता है 800 रुपए तो बिल्कुल आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे 97 की तरफ। प्रश्न संख्या संतानवे है, दो संख्याओं का में से 13 व ल से 455 है, यदि उनमें से एक संख्या 75 व 125 के बीच स्थित हो तो वह संख्या है इक्यासी, इक्यानवे, एक सौ एक या 121। भाई दो संख्याओं का में से तो कितना है 13 और ल से कितना है 455, उनमें से एक संख्या किसके बीच में है साथियों, 75 व 125 के बीच में, तो उस संख्या को आपको ज्ञात करना है। 97 का आंसर देखें तो भाई आपके जो दूसरा विकल्प है इक्यानवे, ये आपका आंसर होगा साथियों। नेक्स्ट 98 की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या अंठानवे है, एक बेलन और शंकु के आधारों की त्रिज्या बराबर है। भाई बेलन की बात की जा रही है और शंकु की बात की जा रही है, इसके जो आधार है इसकी त्रिज्या क्या है साथियों, बराबर, ऊंचाई भी बराबर है और त्रिज्याएं भी बराबर है। यदि उनके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आठ अनुपात पांच के बराबर में है तो उनकी त्रिज्या और ऊंचाई का, उनकी त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात आपको निकालना है। तीन अनुपात चार आएगा, दो अनुपात तीन आएगा, एक अनुपात दो आएगा और एक अनुपात तीन आएगा। तो 98 में वीडियो को रोक करके क्वेश्चन को हल कीजिएगा साथियों, और फिर इसका जो सही आंसर आपके अगर आता है तो 98 का सही उत्तर कौन सा रहेगा, अगर तीन अनुपात चार आपके आता है तो बिल्कुल आपका आंसर सही है। नेक्स्ट 99।
साथियों प्रश्न संख्या 99 में क्या है, एक दूधिया बेईमानी से नापकर 20% दूध अधिक लेता है, वह उसमें 25% पानी मिलाकर बेचता है तो उसे कुल फायदा होगा 40% का, पच्चीस, पैंतालीस परसेंट का, पचास परसेंट का और पचपन परसेंट का। तो बेईमानी से नापकर 20% दूध ज़्यादा ले रहे हो और 25% पानी मिलाकर बेच रहे हैं साथियों। तो 99 का आंसर बताइए, निन्यानवे प्रश्न में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? भाई वीडियो को रोक करके सवाल को हल कर लीजिएगा और अगर आपका आंसर आता है कि भाई उसको 50% फायदा होगा तो बिल्कुल आपका आंसर सही रहेगा साथियों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
मित्रों सोवा प्रश्न है, एक समकोण त्रिभुज का आधार पांच एकक है और कर्ण तेरह एकक है तो उसका क्षेत्रफल है पंद्रह वर्ग एकक, तीस वर्ग एकक, बारह वर्ग एकक और साठ वर्ग एकक। तो भाई समकोण त्रिभुज का आधार तो कितना एकक है, पांच, और कर्ण कितना एकक है, तेरह, तो उसका क्षेत्रफल पूछा गया है साथियों, और उसका जो क्षेत्रफल निकलेगा वो कितना निकलेगा, तीस वर्ग एकक निकलेगा। विकल्प नंबर आपका जो दो है सौवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ एकवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। एक सौ एकवां प्रश्न है, इंग्लिश टीचिंग मेथड का प्रश्न है मित्रों। The technique of evaluation that include certain statement of yes and no type is check list, rating scale, observation technique और एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स। तो एक सौ एकवें प्रश्न में बताइएगा उत्तर। भाई देखिए the technique मतलब उस तकनीक का नाम बताया पूछा गया है, ऑफ इवैल्यूएशन मूल्यांकन की वह तकनीक, that include certain statement of yes and no type मतलब उसमें हाँ या नहीं में जवाब देना पड़ता है, तो ऐसा किसमें किया जाता है, चेक लिस्ट में किया जाता है साथियों। विकल्प नंबर आपका जो एक है प्रश्न संख्या एक सौ एक का सही उत्तर है। नेक्स्ट एक सौ दोवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या एक सौ दो है, one of the objective of the remedial works is to highlight weak student, identify the case who are lack in studies, spot the weak and punish them, make the weak student aware of their backwardness. तो मित्रों प्रश्न नंबर एक सौ दो में one of the objective of the remedial works मतलब रेमेडियल का मतलब उपचारात्मक से लिया जाता है। तो एक सौ दोवें प्रश्न का आंसर देखें कौन सा विकल्प सही रहेगा आपका। भाई इसका सही आंसर है दूसरा विकल्प, identify the case who are lack in studies. Next एक सौ तीनवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर एक सौ तीन है, in the grammar translation method, जो ग्रामर व्याकरण अनुवाद विधि है इसमें reading and writing receive the major focus. Second है आपके speaking and listening receive the major focus, speaking receive the major focus और listening receive the major focus. तो भाई अगर बात करें in the grammar translation method मतलब व्याकरण अनुवाद विधि में क्या किया जाता है साथियों, तो भाई इसमें प्रश्न संख्या एक सौ तीन का आंसर क्या रहेगा, इसमें मुख्य रूप से रीडिंग पढ़ने पर और राइटिंग लिखने पर रिसीव the major focus, इन पर मुख्य रूप से फोकस रखा जाता है, ध्यान केंद्रित किया जाता है। पहला विकल्प आपके एक सौ तीनवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ चारवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर एक सौ चार है, the grammar translation method puts a tremendous strain on teachers memory, student memory, parent memory और क्रिएटिव इमेजिनेशन। तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ चार का आंसर देख लेते हैं। भाई इसका जो दूसरा विकल्प है ये आपका एक सौ चारवें प्रश्न में सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
देखिएगा प्रश्न नंबर पांच को, हिंदी ग्रामर से संबंधित प्रश्न है। इनमें से कौन से शब्द में दीर्घ दीर्घ संधि नहीं है? अरावली, दीपावली, दावानल और विधायक। तो इसमें जिसमें जिस विकल्प में दीर्घ संधि आपको नहीं लगती है उसका चयन एक सौ पांचवें प्रश्न में करना है। भाई अर अरावली में भी दीर्घ है, अर प्लस अवली अरावली, दीप प्लस अवली दीपावली, दाव प्लस अनल दावानल। तो बिल्कुल इन तीनों में ही दीर्घ संधि है, ए प्लस ए या आ प्लस ए या ए प्लस आ कुछ भी मिल रहा हो, बाकी दीर्घ संधि होती है इसमें। लेकिन विधायक शब्द जो है, विधेय प्लस अक शब्द क्या बनता है? विधायक। इसमें दीर्घ नहीं बल्कि इसमें कौन सी संधि है साथियों? अयादि संधि है। तो विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या 105 का सही आंसर होगा। नेक्स्ट 106वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। मित्रों प्रश्न नंबर 106 है, किस विकल्प में संधि सही नहीं हो रही है? वाक प्लस जाल वाक जाल, धनम प्लस जे धनंजय, किम प्लस चित किंचित, वधु प्लस आगमन वधुआगमन। तो जिस विकल्प में आपको लगता है कि यार इसमें संधि सही नहीं हो रही है उस विकल्प का चयन आपको प्रश्न संख्या 106 में करना है। मित्रों 106वें प्रश्न का आंसर देखें तो कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? भाई वाक प्लस जाल, क बदल जाता है ग में, व्यंजन संधि का उदाहरण है, सही है। धनम प्लस जे धनंजय बिल्कुल सही है, ए, ये भी व्यंजन संधि का उदाहरण है। किम प्लस चित किंचित, ये भी सही है और ये भी व्यंजन संधि का उदाहरण है। लेकिन वधु शब्द जो लिखा जाता है उसमें बड़ो बड़े ऊ की मात्रा आती है साथियों, वधु प्लस आगमन वधुआगमन होता है, छोटे ऊ की मात्रा नहीं आती है, इस वजह से जो चौथा विकल्प है इसमें सही संधि नहीं हो रही है। तो फोर्थ विकल्प प्रश्न नंबर 106 में सही है। 107वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
साथियों प्रश्न नंबर 107 है आपके, बरसिंगा शब्द में समास है। बहुब्रीहि, बरसिंगा नहीं बारह सिंगा लिखा था, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ये बारह सिंगा शब्द में समास है। बहुब्रीहि, क्रमधारय, द्वंद्व और अव्ययीभाव। तो अव्ययीभाव तो है नहीं बारह सिंगा। साथियों बारह सिंगा शब्द में द्वंद्व समास भी नहीं है, बल्कि बारह सिंगा शब्द में कौन सा समास है? बहुब्रीहि समास है। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर 107 का सही आंसर है। बारह सिंगा शब्द में वापस बोल रहा हूं। चलिए आगे बढ़ेंगे 108वें प्रश्न की ओर।
मित्रों 108वां प्रश्न है, इनमें से कौन सा विशेषण से भाववाचक का उदाहरण नहीं है? खेलना, पीलापन, वीरत्व और लाली। तो जो विशेषण से भाववाचक का उदाहरण आपको नहीं लगता है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 108 में करना है। भाई देखो विशेषण से भाववाचक, पीलापन पीला से बना है, वीरत्व वीर से बना है और लाली लाल से बना है, तीनों ही विशेषण से भाववाचक है। लेकिन खेलना तो खेल से बना है, भाई खेल तो क्या है, भाववाचक शब्द नहीं है, सॉरी विशेषण शब्द नहीं है, तो इस वजह से आपके पहला जो विकल्प है ये विशेषण से भाववाचक का उदाहरण नहीं है साथियों। पहला विकल्प आपके प्रश्न 108 में सही है। 109वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
प्रश्न संख्या एक सौ नौ है, काजी जी, काजी जी दुबले क्यों शहर का अंदेशा है? लोकोक्ति का सटीक अर्थ है दूसरों के कष्ट से चिंतित रहना, दूसरों की प्रगति से ईर्ष्या करना, दूसरों की भलाई चाहना और दूसरों से शत्रुता करना। तो भाई देखो क्या लोकोक्ति है, काजी जी दुबले क्यों शहर का अंदेशा है, ये जो लोकोक्ति है इसका सही अर्थ है दूसरों की प्रगति से ईर्ष्या करना। बिल्कुल आपके सेकंड विकल्प 109 का सही आंसर है साथियों। 110वें प्रश्न को देखेंगे, राइबोसोम किसका केंद्र होता है? विज्ञान के प्रश्न आ चुके हैं ये, तो शोषण का, प्रोटीन संश्लेषण का, प्रकाश संश्लेषण का और वसा संश्लेषण का। तो इनमें से राइबोसोम जिसका केंद्र होता है उसका चयन 110वें प्रश्न में करना है। साथियों राइबोसोम जो है ये किसका केंद्र होता है? प्रोटीन संश्लेषण का केंद्र होता है मित्रों। ये दूसरा विकल्प आपके 110वें प्रश्न का सही आंसर है। 111वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 111 है, प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है कांच में, पानी में, हवा में और निर्वात में। तो भाई जो प्रकाश जो है इसका जो सर्वाधिक वेग है ये किसमें होता है? निर्वात में, मतलब वायु रहित स्थान में, जबकि निर्वात में ध्वनि नहीं गुजर सकती है। ठीक है, याद रखना इस चीज को, वायु रहित स्थान से ध्वनि नहीं गुजर सकती है और प्रकाश का वेग सर्वाधिक वायु रहित स्थान मतलब निर्वात में होता है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 111 का सही आंसर है। 112वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर 112 है, वायु में ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड है। ठीक है ना, वायु में ध्वनि का वेग कितना है? 332 प्रति मीटर सेकंड। यदि वायु के वेग को दुगना कर दिया जाए तो ध्वनि का वेग होगा नौ सौ छियानवे मीटर प्रति सेकंड, छह सौ चौसठ प्रति, छह सौ चौसठ मीटर प्रति सेकंड, एक सौ छियासठ मीटर प्रति सेकंड और 332 मीटर प्रति सेकंड। तो 112वें प्रश्न का आंसर देखते हैं। भाई देखो वायु में ध्वनि का वेग कितना है? 332 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है ना, अब क्या किया जा रहा है, वायु के वेग को दोगुना कर दें तो वायु का वेग कितना किया जा रहा है? 332 की जगह 332 का दोगुना कितना होता है? छह छह चार, छह सौ चौसठ मीटर प्रति सेकंड हो गया। तो बिल्कुल ध्वनि का वेग भी क्या हो जाएगा? दोगुना हो जाएगा साथियों, कितना? छह सौ चौसठ मीटर प्रति सेकंड। दूसरा विकल्प आपके 112वें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट 113वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। किस ग्रंथि के स्राव में फ्रक्टोज अधिक पाया जाता है? प्रोस्ट, प्रोस्टेट ग्रंथि, काउपर ग्रंथि, शुक्राशय ग्रंथि और टाइसन ग्रंथि। तो जिस ग्रंथि के स्राव में फ्रक्टोज अधिक पाया जाता है उसका चयन आपको एक सौ तेरहवें प्रश्न में करना है। साथियों एक सौ तेरहवां जो प्रश्न है इनमें से जो शुक्राशय है इसमें फ्रक्टोज अधिक पाया जाता है इसके स्राव में। विकल्प नंबर आपका जो तीन है एक सौ तेरहवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ चौदहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
रासायनिक उर्वरकों का अत्यधिक उपयोग मृदा को बना देता है, अम्लीय बना देता है, क्षारकीय बना देता है, लवणीय बना देता है या अपशिष्ट बना देता है। तो यदि हम रासायनिक उर्वरकों का अत्यधिक प्रयोग करेंगे खेती में तो साथियों इससे मृदा क्या हो जाएगी? इससे मृदा हो जाएगी अम्लीय। विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर 114 का सही उत्तर होगा साथियों। 115वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या 115। अब सामाजिक के प्रश्न आपके चालू हो चुके हैं भाई। इंग्लिश के प्रश्न देख लिए, हिंदी के प्रश्न देख लिए, गणित के प्रश्न देख लिए, विज्ञान के प्रश्न देख लिए। अब आप एसएसटी के प्रश्न देखिएगा। तो मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने हिंदुस्तान की बादशाहत खो दी होती, यह कथन किस मुगल शासक का था? बाबर, हुमायूं, शेरशाह सूरी और अकबर महान। तो भाई देखो अगर बात करें तो मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने हिंदुस्तान की बादशाहत खो दी होती, यह कथन जो कहा गया है किसके द्वारा कहा गया है साथियों? आपके शेरशाह सूरी, जो तीसरा विकल्प है ये इसका सही आंसर है। जो गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था, इस युद्ध के संबंध में ये कथन कहा गया था। तो विकल्प आपके तीन एक सौ पंद्रहवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ सोलहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न 116, संविधान निर्माण का कार्य कब से कब तक चला था, जो कि दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में पूर्ण हुआ था? 9 दिसंबर 1946 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस से 28 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 9 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस से 26 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास और इनमें से कोई भी नहीं। तो कोई नहीं को तो आप हटा दीजिए। देखो संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा था। और इसकी बात करें कि ये कब से कब तक चला था, तो साथियों ये चला था 9 दिसंबर 1946 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर 116 का सही आंसर है मित्रों। 117वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 117, विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है 2 जनवरी को, 2 फरवरी को, 2 मार्च को या 2 अप्रैल को। तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है या विश्व नम भूमि दिवस भी इसको बोला जाता है। तो अगर बात करें कब मनाया जाता है, 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। एक सौ सत्रहवें प्रश्न में आपके दूसरा विकल्प सही रहेगा साथियों। एक सौ अठारहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
साथियों प्रश्न नंबर 118, इनमें से कौन सा वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? हिमालय, काकेशस, एटलस और मेयान। तो इनमें से जो वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 118 में करना है। और साथियों 118वें प्रश्न का आंसर देखें तो कौन सा विकल्प सही रहेगा? भाई जो 118वां प्रश्न है इनमें से आपका आंसर है हिमालय, काकेशस और एटलस, तीनों तो वलित पर्वत के उदाहरण है, लेकिन मेयान को वलित पर्वत के उदाहरणों में नहीं शामिल किया जाएगा। फोर्थ विकल्प आपके 118वें प्रश्न का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
देखिएगा एक सौ उन्नीसवें प्रश्न को, अमूल्य नीर योजना किससे संबंधित है? पेयजल से, बूंद बूंद एवं फव्वारा सिंचाई से, कृषि ऋण से और पशुपालन से। जो अमूल्य नीर योजना है इसके बारे में प्रश्न संख्या 119 में पूछा गया है। और मित्रों 119वें प्रश्न का सही आंसर है बूंद बूंद एवं फव्वारा सिंचाई से अमूल्य नीर योजना का संबंध है। विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न संख्या 119 का सही उत्तर है।
पर सेकंड विकल्प आपके बिल्कुल सही रहेगा साथियों 119वें प्रश्न में। नेक्स्ट 120वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। देखिएगा वापिस अब आपके ये टीचिंग मेथड है, साइकोलॉजी है, फिर शैक्षिक तकनीक आएगी, ये आपके दोनों लेवल के लिए है। तो बिल्कुल प्रश्न उन्हीं प्रश्नों को अटेंड करना आप जो प्रश्न आपको आते हैं। छात्रों की सीखने संबंधी कठिनाइयों को दूर करने के लिए किस प्रकार का शिक्षण कराया जाता है? उपलब्धि परीक्षण, निदानात्मक शिक्षण, उपचारात्मक शिक्षण और अभ्यास शिक्षण। तो भाई देखो छात्रों की सीखने संबंधी जो कठिनाइयां होती है ना उनको दूर किया जाता है उपचारात्मक शिक्षण में और उनको जाना जाता है निदानात्मक शिक्षण में। तो विकल्प यह दूर करने की बात की जा रही है, इसलिए उपचारात्मक शिक्षण आपके प्रश्न नंबर 120 का सही उत्तर है मित्रों। 121वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। 121 है आपके भाषा प्रयोगशाला के अनुभाग में शामिल नहीं है। परामर्श कक्षा, श्रवण कक्ष, नियंत्रण कक्ष और विश्राम कक्ष। तो जो भाषा प्रयोगशाला होती है इसके अनुभाग में किसको शामिल नहीं किया जाता है? परामर्श कक्ष भी होती है इसमें, श्रवण कक्ष भी और नियंत्रण कक्ष भी, लेकिन विश्राम कक्ष इसमें नहीं होता है। विकल्प नंबर चार आपके 121वें प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट 122वें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
तो मित्रों 122वें प्रश्न में क्या पूछा गया है? रिकॉर्ड प्लेयर किस प्रकार की अधिगम सामग्री है? प्रक्षेपक सामग्री है, दृश्य सामग्री है, दृश्य श्रव्य सामग्री है और श्रव्य सामग्री है। तो भाई रिकॉर्ड प्लेयर की बात की गई है। साथियों प्रश्न नंबर 122 का आंसर देखें तो रिकॉर्ड प्लेयर दृश्य सामग्री नहीं होती है, बल्कि रिकॉर्ड प्लेयर एक श्रव्य सामग्री होती है। चौथा विकल्प जो है प्रश्न संख्या 122 का सही आंसर है साथियों। नेक्स्ट 123 की ओर बढ़ेंगे।
एक सौ तेईसवां प्रश्न है, अनुलेख किस भाषा कौशल से संबंधित है? श्रवण, वाचन, लेखन और वादन। अनुलेख, अनुलेख मतलब लिख, लिखा जाता है, इसमें लिखा जाता है तो कौन से कौशल से संबंधित रहेगा? लेखन कौशल से संबंधित रहेगा साथियों। थर्ड विकल्प 123 में सही है। नेक्स्ट 124 की ओर बढ़ते हैं। एक सौ चौबीसवां प्रश्न है, भाषाई कौशलों में अभिव्यक्ति कौशल है। सुनना बोलना, लिखना पढ़ना, बोलना लिखना और पढ़ना बोलना। तो भाई अभिव्यक्ति मतलब अपने विचारों को व्यक्त करने वाला। तो हम तो एक तो लिखकर एक बोलकर व्यक्त करते हैं, तो लिखना और बोलना कहाँ दे रखा है? तीसरे विकल्प में बोलना लिखना। बिल्कुल साथियों भाषाई कौशलों में अभिव्यक्ति कौशल है, जबकि एक तो सुनना और एक पढ़ना, सुनना और पढ़ना किसे ग्राह्यात्मक कौशल है साथियों। थर्ड विकल्प 124 का सही उत्तर है। 125 की ओर बढ़ते हैं। एक सौ पच्चीसवां प्रश्न, किंडरगार्टन विधि को उसका निश्चित स्वरूप किसने प्रदान किया? Henry Caldwell Cook, Froebel, madam Maria Montessori और जॉन ड्यूवी। तो जो किंडरगार्टन विधि है इसको उसका निश्चित स्वरूप इनमें से किसके द्वारा प्रदान किया गया साथियों? 125वें प्रश्न का आंसर देखें तो भाई जो आपके दूसरा विकल्प है फ्रोबेल, बिल्कुल फ्रोबेल के द्वारा ही किंडरगार्टन विधि को उसका निश्चित स्वरूप प्रदान किया गया था। खेल विधि को उसका निश्चित स्वरूप किसने प्रदान किया था? हेनरी कॉल्डवेल कुक ने। तो यहाँ सेकंड विकल्प आपके 125वें प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट 126वें प्रश्न की तरफ बढ़े।
तो साथियों प्रश्न नंबर 126 है, सतत व व्यापक मूल्यांकन का दोष है। इसमें छात्रों का सतत व क्रमिक रूप से मूल्यांकन होता है,
छात्रों को अपनी कमियों का निरंतर ज्ञान होता रहता है, अभिभावकों को छात्रों की निरंतर प्रगति का ज्ञान होता रहता है और छात्र शिक्षक अनुपात अधिक होने पर पद्धति अधिक उपयोगी है। तो सतत व व्यापक मूल्यांकन का दोष आपको 126वें प्रश्न में बताना है। पहला विकल्प कह रहा है कि छात्रों का सतत व क्रमिक रूप से मूल्यांकन होता है, तो ये तो गुण है, दोष का है। छात्रों को अपनी कमियों का निरंतर ज्ञान होता रहता है, ये भी इसका गुण है साथियों, क्योंकि कमियों का ज्ञान होना जरूरी होता है। अभिभावकों को छात्रों की निरंतर प्रगति का ज्ञान होता रहता है, ये भी इसका गुण है। चौथा विकल्प कह रहा है कि छात्र शिक्षक अनुपात अधिक होने पर पद्धति अधिक उपयोगी है, ये गलत है साथियों, क्योंकि छात्र शिक्षक अनुपात कम होने पर ही अधिक उपयोगी पद्धति मानी जाती है, ना कि अधिक संख्या होने पर। तो विकल्प नंबर जो चार है आपके प्रश्न नंबर 126 का सही आंसर है। 127वां क्वेश्चन देख लेते हैं।
साथियों एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न है, शैक्षणिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किसने किया? जॉन ड्यूवी, स्मिथ, ब्लूम और डेविस। तो इनमें से शैक्षणिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किनके द्वारा किया गया था साथियों? जो अगर बात करें एक सौ सत्ताईसवें प्रश्न की तो बी एस ब्लूम के द्वारा, बेंजामिन ब्लूम के द्वारा ही शैक्षणिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया था। मुख्य रूप से तीन भागों में, कौन कौन से? ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य। बाकी फिर इनके छह छह उपभाग भी थे। तो यहाँ थर्ड विकल्प 127 में सही है, 128 की ओर बढ़ेंगे। एक सौ अट्ठाईसवां प्रश्न है, इनमें से प्रक्षेपी सामग्री है पुस्तक, श्यामपट्ट, बुलेटिन बोर्ड और एपिडाइस्कोप। इनमें से जो प्रक्षेपी सामग्री है भाई, पुस्तक प्रक्षेपी नहीं है, श्यामपट्ट प्रक्षेपी नहीं है, ना ही बुलेटिन बोर्ड, बल्कि जो एपिडाइस्कोप है ये एक प्रक्षेपी दृश्य सामग्री है। भाई ये भी दृश्य, ये भी दृश्य, ये भी दृश्य, लेकिन ये तीनों ही अप्रक्षेपी है, ये दृश्य प्रक्षेपी सामग्री है साथियों। विकल्प नंबर चार आपके एक सौ अट्ठाईसवें प्रश्न का सही उत्तर है। 129 को देख लेते हैं साथियों। एक सौ उनतीसवां प्रश्न, एक क्रमबद्ध प्रक्रिया जो ये बताती है कि बालक ने किस सीमा तक शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त किया है। प्रशिक्षण है वो, मूल्यांकन है वो, निदान है वो या प्रयोग है वो। तो एक सौ उनतीसवें प्रश्न का आंसर देखें, एक क्रमबद्ध प्रक्रिया क्या बता रही है कि बालक ने किस सीमा तक शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त किया है, उसको कहा जाता है मूल्यांकन। मूल्यांकन में ये चीजें पता चलती है जो निर्धारित उद्देश्य है उनकी पूर्ति कहाँ तक हो पाई है साथियों। एक सौ उनतीसवें में दूसरा विकल्प सही है। एक सौ तीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
साथियों एक सौ तीसवां प्रश्न है, परिभाषित करना क्रियासूचक शब्द किस अपेक्षित उद्देश्य को दर्शाता है? भावात्मक, क्रियात्मक, संज्ञानात्मक, मनोविश्लेषणात्मक। तो किसी भी चीज की यदि आप परिभाषा देते हो, कोई भी चीज है तो परिभाषा देना क्या है साथियों? ज्ञान है, ठीक है, ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत इसको रखा जाता है। विकल्प नंबर आपका जो तीन है प्रश्न संख्या एक सौ तीसवें का सही आंसर है। नेक्स्ट एक सौ इकतीसवें क्वेश्चन को देख लेते हैं।
मित्रों एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जनक है स्किनर, थॉर्नडाइक, वाटसन और ब्लूम। अभिकर्मित अनुदेशन विधि इनमें से किसके द्वारा दी गई है? Bruce Frederick Skinner, B F Skinner के द्वारा बिल्कुल अभिकर्मित अनुदेशन विधि दी गई है। पहला विकल्प आपके एक सौ इकतीसवें प्रश्न का सही आंसर होगा साथियों। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न देख लेते हैं।
प्रश्न नंबर एक सौ बत्तीस है, सामाजिक की पाठ्यचर्या में शामिल है शैक्षणिक क्रिया, सह शैक्षणिक क्रिया, दोनों और कोई नहीं। तो जो सामाजिक की पाठ्यचर्या है इसमें शैक्षणिक क्रिया भी होती है और सह शैक्षणिक क्रिया भी होती है, तो मतलब दोनों आपका जो तीसरा विकल्प है 132 का सही आंसर होगा मित्रों। 133 की ओर बढ़ेंगे। एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, खोज विधि के जनक है किलपेट्रिक, आर्मस्ट्रॉन्ग, फ्रोबेल और मॉन्टेसरी। तो इनमें से जो खोज विधि के जनक है उसका चयन एक सौ तैंतीसवें प्रश्न में करना है। खोज या अनुसंधान विधि जो है किसके द्वारा दी गई है? आर्मस्ट्रॉन्ग के द्वारा दी गई है। तो एक सौ तैंतीसवें प्रश्न में सेकंड विकल्प आपका आंसर होगा। साथियों एक सौ चौंतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे, सामाजिक अध्ययन शिक्षण में ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण उपयोगी है। विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करने में, प्रत्यक्ष सूचना प्रदान करने में, विषय वस्तु की बेहतर समझ में और इनमें से सभी में। एक सौ चौंतीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो भाई सामाजिक अध्ययन या अन्य कोई विषय में ऐतिहासिक स्थलों का यदि भ्रमण किया जाता है तो छात्र की विषय के प्रति रुचि भी उत्पन्न होती है, प्रत्यक्ष सूचना उसको मिलती है, प्रत्यक्ष अनुभव मिलता है, विषय वस्तु की बेहतर समझ उसमें होती है। मतलब इनमें से सभी जो चौथा विकल्प है आपके एक सौ चौंतीसवें प्रश्न का आंसर होगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, प्रारंभिक स्तर पर छात्र संख्या अधिक व अध्यापक संख्या कम होने पर विज्ञान शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है। प्रयोजना, मॉन्टेसरी, प्रयोग प्रदर्शन और व्याख्यान। प्रारंभिक स्तर की बात की जा रही है, छात्र संख्या ज्यादा है, जैसे पचास साठ छात्र है या अस्सी नब्बे या सौ छात्र है, अध्यापक संख्या कम है, सौ छात्र है, एक, एक, एक या दो ही अध्यापक है, तो ऐसी स्थिति में साथियों विज्ञान शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी होती है? प्रयोग प्रदर्शन विधि। थर्ड विकल्प आपके एक सौ पैंतीसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा भाई। चलिए आगे बढ़ेंगे 136 की तरफ। यह आपके साइकोलॉजी के प्रश्न आ चुके हैं भाई, हमने विधियों के प्रश्न कर लिए, अब साइकोलॉजी के प्रश्न करेंगे। सम्मान और प्रतिष्ठा व्यक्ति के लिए अभिप्रेरणा की तरह कार्य करते हैं, ये प्रेरक निम्न में से किस श्रेणी में सम्मिलित है? व्यक्तिगत, सामाजिक, शरीर कायिकी और राजनैतिक। तो जो सम्मान और प्रतिष्ठा है ये व्यक्ति के लिए कैसे कार्य करते हैं? एक अभिप्रेरणा की तरह साथियों। और ये सम्मान और प्रतिष्ठा किस प्रकार के प्रेरक है? सामाजिक प्रेरक है मित्रों। ये एक सौ छत्तीसवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपके सही रहेगा। नेक्स्ट एक सौ सैंतीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न, एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को भेज दिया, इस खबर को के आधार पर अच्छी तरह समझा जा सकता है? मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के आधार पर, पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत, मनोसामाजिक सिद्धांत और मनोसामाजिक डबल बार हो गया, इनमें से कोई नहीं, चौथा विकल्प। तो मित्रों एक सौ सैंतीसवें प्रश्न का आंसर देखें, कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? भाई देखो मनोसामाजिक तो इसमें रहेगा ही नहीं, तो इसको तो आप हटा दो। मनोविश्लेषणात्मक भी नहीं, बल्कि महिला ने क्या किया, भोजन प्राप्त करने के लिए, मतलब वो इतनी भूखी थी कि भाई उसने अपना जो बच्चा है उसको भेज दिया साथियों। तो ये शारीरिक आवश्यकता की पूर्ति, मतलब पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत है साथियों। ये विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर एक सौ सैंतीस का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे एक सौ अड़तीसवें प्रश्न की ओर।
एक सौ अड़तीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बुद्धि का निष्पादन परीक्षण है? भाटिया पेट्री परीक्षण, रोर्शा परीक्षण, डब्ल्यू ए I S और रेवन का एस पी एम। तो मित्रों प्रश्न संख्या 138 का उत्तर बताओ। जो बुद्धि का निष्पादन परीक्षण है उसका चयन आपको 138वें प्रश्न में करना है और 138वें प्रश्न का आंसर देखें तो भाटिया बैटरी बुद्धि परीक्षण जो है ये एक निष्पादन परीक्षण है, परफॉर्मेंस टेस्ट साथियों। विकल्प एक आपके 138वें प्रश्न का आंसर होगा। एक सौ उनचालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है, निम्न में से कौन भावनात्मक बुद्धिमत्ता का एक पहलू नहीं है? विकल्प है अभिव्यक्ति, दूसरा है मूल्यांकन, तीसरा है परिवर्तन, चौथा है विनियमन। तो जो भावनात्मक बुद्धिमत्ता का एक पहलू नहीं है उसका चयन 139 एक सौ उनचालीसवें प्रश्न में करना है। मित्रों अभिव्यक्ति, मूल्यांकन और विनियम, विनियमन ये तीनों ही भावनात्मक बुद्धिमत्ता के पहलू में आते हैं, लेकिन परिवर्तन को भावनात्मक बुद्धिमत्ता के पहलू में शामिल नहीं किया जाता है। तीसरा विकल्प आपके एक सौ उनचालीसवें प्रश्न का आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे 140वें प्रश्न की तरफ। 140वां प्रश्न है, व्यक्तित्व समाज द्वारा मान्य अमान्य गुणों का संतुलन है, कथन संबंधित है। आलपोर्ट से, डेसिल से, आइंजेक से और रेक्स रोग से। तो देखो व्यक्तित्व से संबंधित ये जो परिभाषा दी गई है कि व्यक्तित्व समाज द्वारा मान्य और अमान्य गुणों का संतुलन है, ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? रेक्स रोग के द्वारा कहा गया है साथियों। चौथा विकल्प आपके 140वें प्रश्न का आंसर होगा। 141वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। 141 क्या है आपके? व्यक्ति का वह अंश जो इदम और बाह्य जगत के बीच अंतर्रोधी का कार्य करता है कहलाता है। इदम, अहम, पराहम और फोर्थ विकल्प है इनमें से कोई भी नहीं, इनमें से कोई भी नहीं। तो देखो व्यक्ति का कौन सा अंश जो इदम के बारे में और बाह्य जगत के बीच जो अंतर्रोधी का कार्य है, करता है वह कौन सा है भाई? एक सौ इकतालीसवें प्रश्न का आंसर रहेगा, उसको कहा जाता है अहम या ईगो। सेकंड विकल्प जो वास्तविकता के सिद्धांत पर कार्य करे, तो सेकंड विकल्प आपके 141 में सही है साथियों। नेक्स्ट 142 की ओर बढ़ेंगे। 142 में क्या है, इनमें से शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं है? मानव व्यवहार का अध्ययन, मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन, अधिगम तरीकों का अध्ययन, संचार के माध्यमों का अध्ययन। तो शिक्षा मनोविज्ञान इनमें से जिससे संबंधित नहीं है उसका चयन 142 में करना है। भाई देखो मानव व्यवहार का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान में किया जाता है, मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, अधिगम तरीकों का अध्ययन किया जाता है, लेकिन संचार के माध्यमों का अध्ययन नहीं किया जाता है। तो फोर्थ विकल्प 142 में आंसर होगा आपका। नेक्स्ट 143 की ओर बढ़ते हैं साथियों। एक सौ तिरालीसवां प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान बालक के क्रमबद्ध शैक्षिक विकास का अध्ययन है, कथन किसका है ये? स्किनर, स्टीफेन, कोल्सनिक और क्रो एंड क्रो। तो शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित ये जो परिभाषा दी गई है कि शिक्षा मनोविज्ञान बालक के क्रमबद्ध शैक्षिक विकास का अध्ययन है, ये परिभाषा स्टीफेन के द्वारा दी गई है मित्रों। किनके द्वारा? स्टीफेन के द्वारा। तो सेकंड विकल्प 143 में आपका आंसर होगा।
एक सौ चौवालीसवां प्रश्न पूछ रहा है आपसे, सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया द्वारा होता है, यह कथन संबंधित है। सूच के सिद्धांत से, प्रयत्न व भूल के सिद्धांत से, संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत से और प्रबलन सिद्धांत से। तो एक सौ चौवालीसवें प्रश्न का आंसर बताओ। प्रश्न संख्या 144 में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? भाई क्या है, सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया द्वारा होता है, ये जो कथन है ये प्रबलन के सिद्धांत से संबंधित है मित्रों। चौथा विकल्प आपके एक सौ चौवालीसवें प्रश्न का आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की।
साथियों प्रश्न नंबर 145 है, व्यवहारवादियों के अनुसार सीखना परिवर्तन का प्रत्युत्तर है, व्यवहार के रूप में, प्रकृति के रूप में, स्तर में और लक्ष्य में। तो भाई जो व्यवहारवादी है इनके अनुसार जो सीखना परिवर्तन का प्रत्युत्तर है किसका? व्यवहार के रूप में, बिल्कुल व्यवहार के रूप में सीखना परिवर्तन का प्रत्युत्तर है साथियों। विकल्प नंबर आपका जो एक है 145 का सही आंसर है। ये साइकोलॉजी के क्वेश्चन भी हो चुके हैं, अब आपके शैक्षिक तकनीकी के जो क्वेश्चन है उनको देखेंगे। अच्छा लगे वीडियो, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करके जाइएगा साथियों, और बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करना, जितने प्रश्न आपके सही होते हैं बिल्कुल ईमानदारी से। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
आपके प्रश्न नंबर 146 है, ओ एम आर का पूरा नाम है only memory reader, optical memory reader, optical manipulation reader, optical mark reader. तो ओ एम आर, जैसे अभी आप एग्जाम दोगे ओ एम आर शीट जो होती है, तो ओ एम आर का ही पूरा नाम पूछ लिया गया है साथियों। प्रश्न संख्या 146 में आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा? ओ एम आर का पूरा नाम है ऑप्टिकल मार्क रीडर। फोर्थ विकल्प 146 का आंसर है आपके। नेक्स्ट 147 की ओर बढ़ेंगे। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, वीडियो टेप का दूसरा नाम क्या है? चलचित्र, श्रव्य दृश्य कैसेट, दृश्य उपकरण और श्रव्य उपकरण। तो वीडियो टेप का दूसरा नाम पूछा गया है 147 में। 147 में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? वीडियो टेप को भाई श्रव्य दृश्य कैसेट के नाम से भी जाना जाता है। आपके सेकंड विकल्प 147 का उत्तर है मित्रों। नेक्स्ट 148 की तरफ बढ़ते हैं। आपके एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, प्रणाली उपागम के मूल तत्वों में सम्मिलित नहीं है अदा, प्रक्रिया, पर्दा और वातावरण। तो जो प्रणाली उपागम है इसके मूल तत्वों में किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है? अदा को भी किया जाता है। प्रणाली उपागम में तीन तत्व होते हैं, अदा, प्रक्रिया और पर्दा, लेकिन वातावरण इसमें नहीं होता है। तो विकल्प नंबर चार आपके एक सौ अड़तालीसवें प्रश्न का आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे।
साथियों आज का सेकंड लास्ट प्रश्न देखेंगे 149, ज्ञान दर्शन सेकंड या एकलव्य चैनल का शुभारंभ कब किया गया? 26 जनवरी 2003, 26 जनवरी 2004, 26 जनवरी 2005 और 26 जनवरी 2006। तो एक सौ उनपचासवें प्रश्न का उत्तर बताइएगा। एक सौ उनपचासवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? भाई देखो, जो ज्ञान दर्शन सेकंड या एकलव्य भी आप जिसको कह सकते हो,
इस चैनल के शुभारंभ की बात की जा रही है तो 26 जनवरी को तो किया गया, लेकिन कौन से सन में किया गया? 26 जनवरी 2003 में किया गया साथियों। यह आपके पहला विकल्प 149 का सही उत्तर है। अब आज का अंतिम और 150वां प्रश्न देख लेते हैं।
मित्रों आज का अंतिम और 150वां प्रश्न है, इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? Word processor, antivirus program, program development tools और लाइब्रेरी मैनेजमेंट। तो इनमें से जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है उसका चयन 150वें प्रश्न में करना है। मित्रों 150 में देखें तो वर्ड प्रोसेसर भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एंटीवायरस प्रोग्राम भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है और लाइब्रेरी मैनेजमेंट भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, लेकिन प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल्स को एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में सम्मिलित नहीं किया जाता है। तो थर्ड विकल्प 150वें प्रश्न का आपका उत्तर है। ये कंप्लीट होता है आपके साथियों ये पेपर। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।